हरे कृष्णा, दंडवत प्रणाम माता जी एंड प्रभु जी। सो हम <clears throat> इस क्लास में, यानी हमारी जो सैटरडे इवनिंग क्लास है सिक्स टू सेवन थर्टी, इसमें हम कंटिन्यू कर रहे हैं केवलाष्टकम। तो हमने थोड़ा सा तत्व ज्ञान लिया ईशोपनिषद से और भगवत गीता से। अभी हम और थोड़ा सा ज्ञान लेंगे भगवान के पवित्र नामों के बारे में, ताकि हमारी चैंटिंग की क्वालिटी इंप्रूव हो, राइट। तो जैसे कि मैंने पहले बताया कि मेरी चैंटिंग क्वालिटी बहुत एकदम अति उत्तम है, इस वजह से मैं ये क्लास नहीं ले रहा हूँ, लेकिन शायद ये क्लास बताकर आप लोगों के साथ कुछ चीज़ें डिस्कस करके, राइट, आपकी भी क्वालिटी बढ़े और मेरे भी चैंटिंग की क्वालिटी बढ़े, अच्छे से और ध्यानपूर्वक और प्रीतिपूर्वक हम चैंटिंग कर पाए, राइट। तो इसलिए ये हम प्रयास कर रहे हैं। तो हमने पहला श्लोक देखा था, मधुरम मधुरेभ्यो पि मंगलेभ्यो पि मंगलम पावनम पावनेभ्यो पि हरेर्नामैव केवलम। फिर हमने दूसरा श्लोक देखा कि आ ब्रह्मस्तंभ पर्यंत सर्व मायामयम जगत सत्यम सत्यम पुनः सत्यम हरेर्नामैव केवलम। तो आज हम तीसरा देखेंगे। तो उसे देखने से पहले हम पूरा जो श्लोक <clears throat> आठ श्लोक जो हैं केवलाष्टकम जो नीलकंठ गोस्वामी ने हमें दिए हैं, तो उस पे हम एक बार आ, मतलब उसको एक गाएंगे और उसके बाद में हम तीसरे श्लोक के बारे में आज चर्चा करेंगे। मैं स्क्रीन शेयर करता हूँ। मुखं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं यत्कृपातमहं वंदे श्रीगुरुं दीनतारिणं परमानन्दमाधवं श्रीचैतन्येश्वर। मधुरं मधुरेभ्योऽपि मङ्गलेभ्योऽपि मङ्गलम् पावनं पावनेभ्योऽपि हरेर्नामैव केवलम् हरेर्नामैव केवलम्। आब्रह्मस्तम्भपर्यन्तं सर्वं मायामयं जगत् सत्यं सत्यं पुनः सत्यं हरेर्नामैव केवलम् हरेर्नामैव केवलम्। स गुरो स पिता चापि सा माता बन्धवोऽपि सः शिक्षये चेत् सदा स्मर्तुं हरेर्नामेव केवलम् हरेर्नामेव केवलम्। निःश्वासे नाहि विश्वासः। कदा रुद्धो भविष्यति। कीर्तनीयमतो बाल्यात् हरेर्नामेव केवलम्। हरेर्नामेव केवलम्। हरे सदा वसे तत्र यत्र भागवता जनाः। गायन्ति भक्तिभावेन। हरेर्नामेव केवलम्। हरेर्नामेव केवलम्। अहो दुःखं महादुःखं दुःखात् दुःखतरं यतः। काचार्थं विस्मृतं रत्न। हरेर्नामेव केवलम्। हरेर्नामेव केवलम्। दीयतां दीयतां कर्णो। नियतां नियतां वचः। गीयतां गीयतां नित्यम्। हरेर्नामेव केवलम्। हरेर्नामेव केवलम्। तृणीकृत्य जगत् सर्वं राजते सकलोपरे। चिदानन्दमयं शुद्धं हरेर्नामेव केवलम्। हरेर्नामेव केवलम्। हरे कृष्णा हरे कृष्णा। कृष्णा कृष्ण हरे हरे। हरे राम हरे राम। राम राम, हरे हरे। Shri Sri Kevalashtakam की जय, श्री नीलकंठ गोस्वामी की जय। सो आज का जो श्लोक है जिसके बारे में हम चर्चा करेंगे तो वो है तीसरा वाला राइट तो हम एक बार श्लोक सामने रखते हैं।
स गुरु स पिता चपि स माता बंधवोपि सह शिक्षयेच्चेत सदा स्मर्तुम हरेर्नामैव केवलम। तो यहाँ पे इसका क्या अर्थ है कि वही वास्तव में गुरु है, वही वास्तव में पिता है, वही वास्तव में माता है और वही वास्तव में बंधु या सखा है जो हमें क्या हमेशा याद दिलाते हैं कि हरेर नामैव केवलम। सो हमें ऐसी शिक्षा देते हैं जिसकी वजह से हमें हरि का नाम, हरि का स्मरण हमेशा हो सके और हमें पता चले और हमें साक्षात्कार हो जाए कि हरेर नामेव केवलम, वही वास्तव में गुरु, पिता, माता, बंधु और ये सब है, राइट। तो हम इसके बारे में आज थोड़ा सा चर्चा करेंगे। तो एक्चुअल में देखा जाए तो भक्ति it is all about relationships, यानी अल्टीमेटली देखा जाए तो भक्ति क्या है, हमारा जो संबंध है कृष्णा के साथ उसे पुनर्स्थापना करने के लिए भक्ति है, ताकि हम अच्छे से निस्वार्थ होकर पहले जैसे सेवा करते थे, जैसे भगवत धाम में जब थे तो एकदम निस्वार्थ होकर हमारे लिए कुछ ना मांगकर कृष्ण के लिए पूर्ण रूप से प्रीतिपूर्वक हम सेवा करते थे, राइट। अभी क्या हो गया है कि हम भौतिक जगत में आ गए हैं किसी न किसी वजह से, और यहाँ पे आने के बाद क्या हो गया, हमारा जो संबंध है वो विलुप्त हो गया, राइट। तो अभी भक्ति किस लिए है, ताकि हम उस संबंध को पुनः स्थापित कर सके, राइट। तो ये पुनः स्थापना करने के लिए संबंध हमें बाकी और संबंधों की भी आवश्यकता होती है, राइट। तो भक्ति केवल कृष्ण के साथ संबंध बढ़ाना मतलब बाकी सबके साथ संबंध एकदम तोड़ देना या फिर उन्हें अलग कर देना, ऐसा नहीं है, राइट। तो भक्ति में क्या करते हैं, हम बाकी संबंधों को भी आध्यात्मिक स्तर पर ले जाते हैं, यानी we will spiritualise all our relationships, यानी हर चीज को हम कृष्ण के संबंध में जोड़ने का प्रयास करेंगे, राइट। तो हमारा जो प्रोसेस है यहाँ पे कुछ छोड़ना नहीं है, राइट। जो गलत आदतें हैं, गलत चीजें हैं, वो छोड़नी है, लेकिन हमारी फैमिली को या फिर हमारे संबंधों, मित्रों को इन्हें छोड़ना नहीं है, इन्हें कृष्ण के साथ जोड़ना है और कृष्ण के संबंध में ही इन्हें देखना, ऐसा हमें सीखना चाहिए। तो जो भी हमें प्रेम, जो भी सहायता, जो भी प्रोटेक्शन, जो भी केयर मिलता है हमें अपने माता पिता से या फिर मित्रों से, बंधुओं से, किसी से भी जो भी मिलता है, वो सब वास्तव है, राइट। ऐसा नहीं है कि वो वास्तव नहीं है, लेकिन एक चीज हमें याद रखनी चाहिए कि वो वास्तव है लेकिन वो टेम्पररी है, अस्थाई है। जो भी हमें माता पिता से प्रेम मिल सकता है, मित्रों बंधुओं से, जिससे भी मिल सकता है, वो टेम्पररी है। क्यों? या तो समय के साथ वो बदल सकते हैं या तो हम बदल सकते हैं। अगर हम दोनों नहीं बदले फिर भी वक्त बदल जाता है और हम एक दूसरे को छोड़कर जाना ही पड़ता है, राइट। किसी ना किसी परिस्थिति की वजह से, नहीं तो अल्टीमेटली हमें ये शरीर छोड़कर जाना ही होता है। तो ये शरीर एक बार छूट, छूट गया, राइट, तो सारे संबंध भी छूट जाते हैं। तो ये सबके साथ होता है।
तो एक्चुअल में देखा जाए तो लाइफ का जो पूरा सेटअप है, राइट, ऐसा लगता है कि ये दुनिया केवल और ये हमारा जीवन केवल हमें फ्रस्ट्रेट करने के लिए, राइट, हमें एकदम बाधा में डालने के लिए ही बना है, ऐसा हमें लगने लगता है, राइट। एक्चुअली हम जो कुछ भी बिल्ड करते हैं, यानी जो कुछ भी हम बनाते हैं अपने जीवन में, जो कुछ भी इकट्ठा करते हैं, एक न एक दिन वो खो जाता है, राइट। कितने भी अच्छे रिश्ते बना लो, मृत्यु के बाद में वो हमारे साथ नहीं आ सकते। कितना भी पैसा बना लो, कितने भी अच्छी बिल्डिंग बना लो, जिंदगी बना लो, हमें वो सब कुछ यहीं पे छोड़ के जाना होता है। तो हमें लगने लगता है कि मैं इतनी मेहनत करके सब कुछ बनाता हूँ और उसे छोड़कर जाना होता है, तो ये एक्चुअली अनफेयर लगता है। मतलब मैंने जितनी मेहनत की है, राइट, और जितना मैंने कुछ सब कुछ स्ट्रगल किया है, वो हमेशा मेरे साथ होना चाहिए, राइट। मैं ऐसे छोड़ के कैसे चला जाता है, राइट। किसी ने आपको बोल दिया कि देखो आपको होम लोन हम देंगे, आप घर ले लो, लेकिन जैसे ही आपका होम लोन कंप्लीट हो जाएगा आपका घर हम ले लेंगे, तो 20 साल तक आप लोन भरो, उसके बाद में हम आपका घर ले लेंगे। अगर ऐसा किसी ने बोला तो हमें लगेगा यार जब जाने ही वाला घर मेरा नहीं होने वाला है तो मैं क्यों लोन लूं, मैं क्यों इतना मतलब स्ट्रगल करके उसका लोन ईएमआई में पे करते रहो। तो हमें लगता है कि ये तो मूर्खता है, क्योंकि मैंने जो बिल्ड किया है मेरे पास रहना चाहिए, isn't it? But actually life ऐसा नहीं होता है। किसी ना किसी घड़ी पे हमारा क्या हो जाता है, हमसे सब कुछ छिन जाता है। एक एक करके हमारी हेल्थ चली जाते हैं, हमारे रिश्ते चले जाते हैं, हमारे रिश्तेदार चले जाते हैं, हमारे माता पिता चले जाते हैं, बच्चे चले जाते हैं। Everyone is going to leave us. तो जो कुछ भी हम ये सोच कर जीते हैं कि ये मेरा है, एक ना एक दिन हमें छोड़कर चले जाने वाला है, राइट। कभी कभी हम मूवीज में देखते हैं कि देखो जैसे ही एंड कार्ड पड़ता है, राइट, कभी कभी ऐसा भी एंड कार्ड आता है कि वहां पे लिखा हुआ रहता है हैप्पीली एवर आफ्टर, यानी इसके बाद वो सब लोग खुशी खुशी रहने लगे, राइट। तो जैसे पिक्चर स्टार्ट होती है कि दोनों के बीच में झगड़ा है या तो कोई प्रॉब्लम है, और पिक्चर के एंड में क्या हो जाता है कि प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है और हमें ऐसा दर्शाया जाता है कि देखो अब इसके बाद में सब सुखी सुखी होंगे, राइट। बट एक्चुअली कोई भी ऐसी रियलिटी होती नहीं है, राइट। वो मूवीज में ही होता है कि देखो एक इश्यू सॉल्व हो गया तो वो खुशी खुशी रहेंगे, राइट। लेकिन एक्चुअली लाइफ में कभी इश्यूज खत्म होते हैं क्या? कभी खत्म नहीं होते। क्यों? क्योंकि हम कहाँ पे हैं? हम दुखालयम अशाश्वतम में हैं। तो भगवत गीता के आठवें चैप्टर के पंद्रहवें श्लोक में बोलते हैं कृष्ण की ये दुखालयम है और अशाश्वतम है। तो यहाँ पे एक्चुअली सब कुछ एक ना एक दिन खत्म हो जाता है। कितना भी तुम ट्राई कर लो, आगे जाके फ्रस्ट्रेट होने वाले ही हो, राइट। तो अब सवाल ये उठता है कि जब सब कुछ एक ना एक दिन खत्म होने ही वाला है, तो क्यों हमारे हृदय में अस्थाई से लेकर स्थायी के लेवल के इच्छाएं हम में रहते हैं?
हम जिससे भी प्रेम करते हैं हमें लगता है कि वो हमेशा हमारे साथ रहें, जो भी हमारे रिश्ते हैं वो हमेशा बने रहें। तो जब हम जानते हैं कि इस दुनिया में कोई भी चीज हमेशा नहीं रह सकती, टेम्पररी वर्ल्ड में सब कुछ टेम्पररी होगा ना, तो फिर परमानेंट वाली इच्छा क्यों आती है, राइट? हम जो भी देखते हैं, देखो परमानेंट जॉब चाहिए हमें, परमानेंट रिलेशनशिप चाहिए, परमानेंट घर चाहिए, राइट, परमानेंट रेसिडेंस का सर्टिफिकेट चाहिए। तो बहुत सारी चीजों में हम परमानेंट पूछते रहते हैं। तो टेम्पररी वर्ल्ड में टेम्पररी ही पूछना चाहिए ना, परमानेंट क्यों पूछते हैं? तो एक्चुअली ये इच्छा कहाँ से आती है? मान लो अगर आप एक किसी कॉन्फ्रेंस हॉल में कॉन्फ्रेंस अटेंड करने जा रहे हो या फिर कोई मीटिंग अटेंड करने जा रहे हो, तो ये तो स्वाभाविक है कि कॉन्फ्रेंस रूम में आप देखोगे कि टेबल है, कुर्सी है, प्रोजेक्टर है, एलसीडी है, बैठने के लिए लोगों के लिए कुर्सियाँ हैं और <clears throat> properly सब कुछ सेटअप किया गया। लेकिन आपने देखा कि वहां पे बीच में एक बड़ा सोने का नेकलेस गिरा हुआ है, राइट? तो सडनली आपको सवाल आएगा कि ये कॉन्फ्रेंस रूम में ये सोने का हार कहाँ से आया, right? This is out of place, यानी इसको यहाँ पे नहीं होना चाहिए, ये हमको ठक से पता चल जाता है। अगर कॉन्फ्रेंस हॉल में कुर्सियां है, टेबल है, एलसीडी है, प्रोजेक्टर है, तो हमको पता है हाँ ये तो होना ही है। लेकिन सोने का हार या फिर सोने का रिंग कहाँ पे गिरा हुआ है, तो हमें झट से डाउट आएगा कि ये किसका है या फिर किसी ने यहाँ पे छोड़ के गए हैं, लेकिन this necklace और this ring doesn't belong to this place, इस जगह के वो संबंध में नहीं है, ये हम जान लेते हैं। तो वैसे ही हमें लगने, हमें लगना चाहिए कि जब इस, इस दुनिया में सब कुछ टेम्परेरी है तो फिर ये परमानेंट वाली चीज आई कहाँ से, राइट? परमानेंट कुछ हो जाए, परमानेंट मेरा प्यार रहे, मेरे रिश्ते रहे, मेरे साथी रहे, ये वाली इच्छा उत्पन्न ही कहाँ से हो रही है, राइट? जब हम इस पे थोड़ा गौर करेंगे तब हमें पता चलेगा एक्चुअली ये कहाँ से आ रहा है। ये आध्यात्मिक स्तर पर जो हमारा जीवन है वहां से ये आ रहा है। भौतिक स्तर पर हमारा जो जीवन है उसमें कुछ भी परमानेंट नहीं है, सब कुछ टेम्परेरी है, लेकिन आध्यात्मिक स्तर पर सब कुछ परमानेंट है। तो हम क्या है, हम आत्मा है, लेकिन भौतिक जगत में भौतिक शरीर में फंसे हुए हैं। लेकिन चेतना जो है, राइट, उसमें कंटेमिनेशन है, लेकिन उसका जो ओरिजिन है, उसका जो मूल है, उसमें सब कुछ परमानेंट ही होता है। इसलिए हमें फियर ऑफ चेंज भी होता है। हमें कुछ चीजें बदलने से डर क्यों लगता है? क्योंकि हमें आदत है चीजें ना बदलते हुए देखने का, राइट? आध्यात्मिक जगत में कुछ नहीं बदलता है, राइट? कृष्ण वैसे ही रहते हैं, हम वैसे ही रहते हैं, हमारा संबंध वैसे रहता है, हमारा सेवा करने का मूड वैसे ही रहता है, तो कुछ चेंज नहीं होता है। लेकिन यहाँ पे भौतिक जगत में देखो, आज कुछ सेटल है तो कल की कोई गारंटी नहीं है कि कल सब कुछ बदल जाएगा। आज मैं कोई आईटी का कोर्स कर लूँगा, कल जाके कोई उसका एडवांस कोर्स आएगा तो मेरे आईटी कोर्स का कोई वैल्यू नहीं है, राइट। आज अगर मैंने कुछ यहाँ पे मोबाइल फोन ले लिया, राइट, दो महीने में एक उसका एक एडवांस्ड वर्जन आ जाएगा, इसका वैल्यू कम हो जाएगा। आप पचास हजार लेके फोन लोगे, दो महीने बाद बेचने जाओगे दस हजार भी नहीं आएगा। तो ये बहुत सारी चीजें चेंज होते रहते हैं। कभी-कभी हमारे साथी लोग बोलते हैं तुम्हारे लिए जान दे दूँगा, फिर दो महीने में कोई हो जाता है झगड़ा तो फिर बोलते हैं कि तुम्हारी जान लेकर ही रहूँगा। तो सब कुछ चेंज होते ही रहता है, किसी की कोई गारंटी नहीं है यहाँ पे। तो जब यहाँ पे कुछ भी गारंटी नहीं है तो हम गारंटी वारंटी परमानेंट वाली चीजें कहाँ से आ रही है? क्योंकि हम ये सब आध्यात्मिक जगत में देख चुके हैं, राइट। वहाँ पे सब कुछ स्थायी है, कुछ भी अस्थायी नहीं है, लेकिन इस भौतिक जगत में सब कुछ अस्थायी है। तो एक्चुअल में देखा जाए तो ये जो हम फ्रस्ट्रेट होते हैं ना, राइट, ये एक्चुअल में देखा जाए तो बहुत अच्छी चीज है, राइट। प्रभुपाद बोलते हैं कि जब वो पाश्चात्य देश में प्रचार करने गए थे तो उन्होंने पहले प्रचार किसको किया? सारे हिप्पीज को किया। तो हिप्पीज का जो मूवमेंट था उसको बोलते थे काउंटर कल्चर मूवमेंट, यानी जो अमेरिका का, जो पाश्चात्य देश का कल्चर चल रहा है उसके विरुद्ध ये कुछ कर रहे थे, इसलिए उसको बोलते हैं काउंटर कल्चर। मतलब हिप्पीज तो इतने फ्रस्ट्रेटेड थे कि क्या है जीवन, राइट, बस पढ़ाई करो, अच्छे से मार्क्स लेके आओ, जॉब करो, शादी कर लो, फिर बच्चे पैदा करो, ये लोन करो, वो लोन करो, बस यही है क्या जिंदगी। हमने देख लिया ये सारी जिंदगी और हमने देख लिया कि कोई भी खुश नहीं है। तो हम ऐसा सामान्य जीवन, ऐसा रूटीन स्टीरियोटाइप जीवन हम जीना नहीं चाहते, हमें कुछ और चाहिए। ये ऐसा सोचकर उन्होंने क्या किया, उन्होंने घर बार सब कुछ त्याग दिया, राइट। उनके पेरेंट्स को छोड़ दिया उन्होंने, उन्होंने घर छोड़ दिया और उन सबने ये डिसाइड किया कि कोई भी व्यक्ति जो तीस साल का है या फिर उसके ऊपर का एज का है, उसकी बातों में हमें नहीं आना है। तो ऐसा उन्होंने डिसाइड कर लिया था। वैसे टाइम पे एक वृद्ध व्यक्ति जिनका नाम श्रील प्रभुपाद है, जो सत्तर साल की उम्र में है, उन्होंने कुछ उनको बताया और उन्होंने अपना जो रूल है कि तीस साल या उसके ऊपर के एज के व्यक्ति का हम भरोसा नहीं करेंगे, वो उन्होंने साइड में रख दिया और उन्होंने श्रील प्रभुपाद को फॉलो किया। क्यों? क्योंकि श्रील प्रभुपाद ने बोला आप जो लोग फ्रस्ट्रेटेड हो ना, राइट, ये एक्चुअली सबसे बेस्ट साइन है। क्यों? क्योंकि फ्रस्ट्रेटेड नहीं रहोगे तब सोचना कब शुरू करोगे, राइट। जब जिंदगी में आप बहुत कुछ कर लेते हो लेकिन फिर भी कुछ नहीं होता है, फिर भी खुशी नहीं रहती है, तभी तो जिज्ञासा होती है कि क्या यही जीवन है या फिर इससे अतिरिक्त कुछ और है, इससे अतीत कुछ और है क्या, right. Anything beyond this normal life, ये जब क्वेश्चन आ जाता है तब हमारी स्पिरिचुअल इंक्वायरी शुरू होती है, राइट। अथतो ब्रह्म जिज्ञासा।
तो जब तक जिज्ञासा नहीं है, राइट, तब तक हमारी कोई पुरोगति नहीं हो सकती है, राइट। जब तक हम सोचने लगे देखो यही जिंदगी है, पैसा कमाना है, सेटल होना है, खुश होना है, हमें ऐसी पोजीशन में रहना है कि कभी पैसों की हमें गिचगिच ना हो, बच्चे अच्छे से पढ़े, उनकी शादी हो जाए, उनके भी बच्चे हो जाए, जब को रिटायरमेंट हो जाए, पीएफ फंड, रिटायरमेंट फंड के साथ आराम से जिंदगी गुजारो, ये जब तक आपको रहेगा ना तब तक कोई आध्यात्मिक इंक्वायरी नहीं रहेगी, राइट। लेकिन जब लाइफ में फ्रस्ट्रेशन बढ़ने लगता है, राइट, तब जाके सवाल आता है कि क्या यही जिंदगी है, क्या मेरे जीवन का यही अर्थ है, क्या मेरा जन्म इसीलिए हुआ या फिर कुछ और है। तो स्पिरिचुअल इंक्वायरी जब तक स्टार्ट नहीं होती तब तक स्पिरिचुअल लाइफ स्टार्ट नहीं होती, राइट। तो कृष्ण बोलते हैं भगवत गीता में कि चार प्रकार के व्यक्ति मेरे पास आते हैं, आर्तो, अर्थार्थी, जिज्ञासु और ज्ञानी, राइट। तो आर्तो मीन्स जो दुखी लोग हैं, राइट, जो डिस्ट्रेस्ड हैं। अर्थार्थी यानी जिसको पैसे चाहिए, राइट, अर्थ में, right. And then third is जिज्ञासु, जिसको बहुत सारे सवाल हैं, राइट। और चौथा होता है ज्ञानी, जिसको पता है कि देखो ये सब चीजों में कुछ नहीं रखा है, आध्यात्मिक ही कुछ जानना है। तो ये चार तरीके के लोग होते हैं जो कृष्ण के पास आते हैं। लेकिन एक्चुअल में कलयुग में देखा जाए तो एक ही टाइप के लोग आते हैं, वो है आर्तो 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 आर्तो, यानी ये जो डिस्ट्रेस्ड हैं, डिस्ट्रेस्ड हैं, डिस्ट्रेस्ड हैं, डिस्ट्रेस्ड हैं, जो दुखी लोग हैं ना, वही भगवान के पास आते हैं। क्यों? क्योंकि अगर पैसे ज्यादा चाहिए तो आजकल बहुत सारे धंधे कर सकते हैं हम जिससे पैसा ज्यादा आ सकता है। अब जिज्ञासु हो तो इंटरनेट में बहुत सारे सवालों के आंसर आपको मिल जाएँगे, और ज्ञानी तो आजकल के डेट में बहुत कम लोग हैं। तो एक्चुअल में देखा जाए तो चार प्रकार में बचा एक ही प्रकार है। हम में से सबको अगर चेक कर ले अपनी लाइफ में कि हम कृष्ण भावना भावित होने का निर्णय क्यों लिया है, क्योंकि सम और अदर वे हमको भी लगने लगा कि यार जिंदगी में ना इसमें कुछ रखा नहीं है, मैं कितना भी खुश होने का प्रयास करूं, कितनी भी मेहनत करूं, मैं खुश नहीं हो पा रहा हूं, मैं दुखी हूँ किसी ना किसी चीज की वजह से। तो इस वजह से हमारा यहाँ पे आते हैं। जब देख लेते हैं कि हमारे बस के बाहर हो गए सारी चीजें, हम कुछ नहीं कर पा रहे और अब हमारे लिए कोई भी कुछ भी मदद नहीं कर सकता, तब जाके हम हाथ उठाकर ऊपर वाले की तरफ देखते हैं, राइट। तो जनरली जब तक कंट्रोल में है हमारे सिचुएशन तब तक हम भगवान की तरफ देखते भी नहीं है। लेकिन जब पता चलता है कि देखो अभी कुछ नहीं है, राइट। कभी-कभी हम देखते हैं मूवीज में भी कि डॉक्टर ऐसे ही ऑपरेशन थिएटर से बाहर आते हैं और बोलते हैं कि देखो अब तो हमने जो करना था वो कर लिया, अब बस ऊपर वाले के हाथ में है, राइट। तो हमारे लाइफ में भी जब सब कुछ हाथ हाथ से निकल जाता है तब ऊपर वाला याद आता है। तो मोस्ट ऑफ द टाइम्स कलयुग में क्या होता है, भगवान के पास वही लोग आते हैं जो एक्चुअली दुखी होते हैं, राइट। किसी ना किसी बाधा की वजह से जीवन में वो खुश नहीं है तो भगवान के पास आते हैं। कुछ लोग होते हैं जो मे बी प्रीवियस लाइफ में उन्होंने अच्छी सी भक्ति की होगी, उसकी वजह से शायद उनको भगवान जल्दी से याद आ गए और भले ही कोई बाधा ना हो फिर भी वो मे बी अपने फैमिली में उन्होंने देखा कि बाकी सारे भक्त हैं तो उनको भी भक्ति की आदत लग गई होगी। But most of the people अगर देखा जाए तो मेजोरिटी अगर देखा जाए तो दुख की वजह से ही आते हैं। तो फ्रस्ट्रेशन जो होती है, राइट, हम जो चीजों से मतलब एकदम क्या बोलते हैं, एकदम इरिटेट हो जाते हैं, फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, राइट, तो वो एक्चुअली बुरा नहीं है, राइट। कभी-कभी अगर वो हमें आध्यात्मिक जीवन की ओर हमें देखने के लिए मजबूर कर रहा है तो वो फ्रस्ट्रेशन भी अच्छा ही है, राइट। तो हमारे जो मटीरियल रिलेशनशिप्स हैं, यानी जो हमारे भौतिक संबंध हैं, हमारे माता-पिता, हमारे बंधु, हमारे मित्र, हमारे जो टीचर्स हैं या फिर कोई भी है सोसाइटी में, वो सबको हम क्या बोलते हैं कि क्षितिज समांतर संबंध बोलते हैं, यानी हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप। सो वो ऐसे हैं, राइट। तो ये यहाँ के जगत के लिए इम्पोर्टेंट है, लेकिन उसके साथ-साथ हमें जो कृष्ण के साथ संबंध रखना है उसको बोलते हैं अधोलंब, यानी वर्टिकल रिलेशनशिप, राइट। तो ये जो हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप्स है ये भी इम्पोर्टेंट है और उसके साथ-साथ ये वर्टिकल रिलेशनशिप जो कृष्णा के साथ है वो भी इम्पोर्टेंट है। तो हमें क्या करना चाहिए, ये सारे हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप्स को भी कृष्ण के संबंध में जोड़ने का प्रयास करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक प्रॉपर बैलेंस रहेगा, राइट। कभी-कभी हम कुछ ऐसे डेकोरेटिव आइटम्स होते हैं, जैसे हम उसको ऐसे उल्टा टांगते हैं, राइट, सीलिंग पे या वैसे, और उसका एक ऐसे सर्कल होता है जहाँ पे अलग-अलग जॉइंट्स होते हैं, राइट। तो वैसे ही ये सारे जो जॉइंट्स है, ये ऊपर वाले जॉइंट को अगर कनेक्टेड है तो क्या रहेगा, उसमें स्टेबिलिटी रहेगी, राइट। अदरवाइज क्या हो जाएगा, इसका प्रॉपरली मोशन नहीं रहेगा, वो ठीक तरीके से घूमेंगे नहीं और गिर भी सकते हैं, राइट। तो कृष्ण के साथ हमारा संबंध इम्पोर्टेंट है, उसके साथ साथ बाकी सारे जो संबंध है हमारे, राइट, वो भी इम्पोर्टेंट है। अगर हम ध्रुव महाराज का जो लीला है वहां पे अगर देखेंगे तो ध्रुव महाराज क्या कर रहे थे, ध्रुव महाराज के जो पिता हैं, राइट, उत्तानपाद, उनके दो वाइफ हैं, उनके दो पत्नियां हैं, एक सुनुति, सुनीति और एक सुरुचि। जो सुरुचि है उनकी फेवरेट वाइफ है, राइट, उनसे वो बहुत ही अट्रैक्टेड, इतने अट्रैक्टेड है कि वो कुछ भी बोले वो कर देंगे, और उसके अगेंस्ट मतलब उसके बात के सामने उनकी बात टिकती नहीं, इतना अट्रैक्टेड थे, राइट। कभी कभी बोलते हैं ना, बीवी के उंगलियों पे नचाते हैं, राइट, तो उसी वाले टाइप का समझ लो। तो एक दिन क्या होता है कि उत्तानपाद की जो पत्नी है सुरुचि, उसका बेटा होता है उत्तम, तो वो अपने पिता के गोद में बैठा हुआ रहता है, यानी उत्तानपाद के। तो उत्तान उत्तमा के और ध्रुव महाराज के दोनों के पापा कौन है?
उत्तानपाद। तो जैसे उसने देखा कि उत्तम उनकी गोद में बैठकर खेल रहे हैं, तो इसे भी लगा कि चलो मैं भी पापा के गोद में बैठूँगा और मैं भी खेलूँगा। तो जैसे उसने चढ़ने का प्रयास किया अपने पापा के गोद में, सुरुचि ने उसको पकड़ा और उसको धकेल दिया, राइट। और क्या बोला उसने सुरुचि ने कि देखो अगर तुम्हें तुम्हारे पिता के गोद में खेलना है ना, तो तुम्हें मेरे कोख से जन्म लेना पड़ेगा। You have to take birth from my womb, right. तभी जाके तुम अपने पिता के गोद में बैठकर खेल सकते हो, राइट। अभी तुम ये नहीं कर सकते हो। तो जैसे ही उसने ये सुना, उसने अपने पिता की तरफ देखा कि क्या मेरे पिता मेरे लिए कुछ बोलेंगे। और सबसे बुरा तो उसे तब लगा जब उसके पिता ने कुछ नहीं कहा, राइट। तो एक्चुअल में देखा जाए तो बच्चों के लिए माता पिता ही उनका पूरा प्रपंच होता है, राइट। उनके लिए कोई अगर प्रोटेक्टर है, कोई अगर एंजॉयर है, या फिर कोई अगर उनकी केयर दे रहे हैं, प्यार दे रहे हैं, तो वो माता पिता ही होते हैं, राइट। थोड़ा सा हम बड़ा हो जाते हैं तो हमारा सर्कल बढ़ता है, लेकिन जब बच्चे होते हैं, जैसे ध्रुव महाराज चार पाँच साल की उम्र में थे उस टाइम पे, तो यार माता पिता ही पूरी दुनिया होती है, राइट। तो जब उसने देखा कि ये जिसको मैं अपनी दुनिया मानता हूँ, जिसको मैं अपना प्रोटेक्टर मानता हूँ, वही व्यक्ति अगर शांत है, कुछ नहीं बोल रहा है, एकदम चुप है, मेरे अपमान के खिलाफ कुछ नहीं बोल रहा है, तो उसको बहुत बुरा लगा। इतना बुरा लगा कि वो रोते रोते अपनी माँ की तरफ गया। तो बिफोर ही रीचेस, यानी ध्रुव महाराज अपनी माँ के पास पहुँचने से पहले ही बाकी जो सखी लोग होते हैं वो भाग कर गए और सुनीति को उन्होंने जो कुछ भी हुआ वहाँ पे सीन उसको एक्सप्लेन कर दिया। तो जैसे ही ध्रुव महाराज आए तो दोनों ने एक दूसरे को बहुत गले से लगा लिया और दोनों एक दूसरे को पकड़ के रोने लगे। और सुनीति बोल रही थी कि एक्चुअली ये मेरी वजह से ही है, राइट। तो एक्चुअल में मैं आपके पापा की फेवरेट वाइफ नहीं हूँ, <clears throat> इसलिए मैं भी आपको ये अपमान होने से मैं भी नहीं बचा पाई। तो ये बोलते हैं कि जब सुनीति ने उसको समझा रही थी तब सुनीति ने उनको तीन चीजें बोली कि देखो अभी तुम दुखी हो, लेकिन इस दुख के मामले में, इस दुख के मूड में किसी के लिए बुरा मत सोचो, राइट। और जो भी हमारा मान अपमान होता है, सुख दुख होता है, वो एक्चुअली हमारे कर्म के अनुसार ही होता है। और अगर तुम्हें कुछ भी चाहिए तो तुम्हें भगवान से पूछना चाहिए, राइट। तो ध्रुव महाराज क्या है, क्षत्रिय है। तो क्षत्रिय का खून ना खौल उठता है। एक्चुअली क्षत्रिय के लिए मौत से भी बदतर क्या होता है, अवमान, राइट। यानी अगर किसी ने एक क्षत्रिय का अपमान किया तो वो ऑलमोस्ट मृत्यु के बराबर है या फिर मृत्यु से बदतर है, राइट। तो वही क्षत्रिय का खून खौल उठ रहा था उसका।
ध्रुव महाराज का, और उसने बोला कि एक्चुअली मुझे ना मेरे पिता नहीं, मेरे पिता के पिता के पिता से भी बड़ा राज्य मुझे चाहिए, राजगद्दी चाहिए। तो मैं वहाँ पे उनके गोद में नहीं बैठ सका ना, तो मुझे बनना है सबसे बड़ा राजा, राइट। तो मुझे ऐसा राज्य चाहिए जो मेरे फादर के फादर के फादर से भी बड़ा है। तो उत्तानपाद के जो पिता है वो है स्वयंभुव मनु, और उनके जो पिता है ब्रह्मदेव, राइट। तो उन्हें किससे बड़ा चाहिए? ब्रह्मदेव से भी बड़ा राज्य चाहिए। तो उन्होंने, उनके माता ने बोला देखो तुमको जो भी चाहिए ना भगवान से मांग लो, right. Supreme personality of godhead जो विष्णु है, राइट, वो तुम्हें दे सकते हैं। तो एक्चुअल में ध्रुव महाराज बोल सकते थे कि विष्णु कहाँ मिलेंगे, मुझे कहाँ जाना है, राइट। तो उन्होंने एज it is पूछ लिया कि अगर मुझे भगवान से मांगना है तो भगवान कहाँ पे मिलेंगे। तो फिर सुनीति ने बोला देखो मैंने तो सुना है कि जो संत महात्मा लोग होते हैं वो जंगल में जाते हैं, तपस्या करते हैं, तब जाके उन्हें भगवान मिलते हैं। तो शायद तुम्हें भी वही प्रोसेस अपनाना पड़ेगा, राइट। तो एक्चुअली एक माता को अपने बच्चों को स्कूल भेजने के लिए भी वो दरवाजे तक छोड़ने आती है, बस चढ़ाती है, वो स्कूल जाता है, स्कूल से वापस आता है, घर के सामने ही उतरता है बस। तो यानी स्कूल भेजने के लिए भी बहुत सारी सिक्योरिटी प्रोटोकॉल हम मेंटेन करते हैं बच्चों को, क्योंकि हम नहीं चाहते कि उनको कुछ हो जाए। लेकिन लेकिन यहाँ पे सुनीति उन्हें क्या इंस्ट्रक्शन दे रही है? जंगल जाके भगवान ढूँढने के लिए। हम जैसा अडल्ट आदमी ही जंगल जाने के लिए, एटलीस्ट रात में बाहर निकलने के लिए डर लगता है, लेकिन सुनीति अपने बच्चों को, बच्चे को एक्चुअली जंगल भेजने के लिए भी रेडी हो रही है, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है कि उन, उन्होंने बोला कि भगवान से आप सब कुछ मांग सकते हो, राइट। और उन्होंने इतना ही नहीं बोला, उन्होंने क्या बोला कि डरो मत कि मेरा प्रेम तुझे नहीं मिलेगा, राइट। लेकिन एक्चुअली अगर तुम्हें भगवान मिल गए तो भगवान एक्चुअली एक माँ से भी करोड़ों गुना ज्यादा प्रेम तुम्हें दे सकते हैं, राइट। तो एक्चुअली माता जी, उनकी जो माता जी थे सुनीति ने, उन्होंने उसे भेज नहीं दिया, राइट। उन्होंने आशीर्वाद देकर उसे भेजा ताकि उसको जो मिले जो वो चाहता है। तो एक डिवोटी मदर जो होती है, राइट, एक जो माता होती है, जो भक्त होती है, वो एक्चुअली सही मार्गदर्शन कर सकती है किसी भी पुत्र का या फिर पुत्री का, राइट। तो हमारे लिए भी डिवोटी बनना एक इम्पॉर्टेंट चीज क्यों है कि ताकि हम अपने बच्चों को भी प्रॉपरली मार्गदर्शन कर सके। तो यहाँ पे ध्रुव महाराज ने अपने माता को रिजेक्ट नहीं किया, अपनी माता को छोड़कर नहीं गए, बल्कि वो अपनी माता का आशीर्वाद लेकर भगवान की तरफ गए हैं। तो एक्चुअली हमारा जो प्रॉब्लम है हमारे लाइफ का, ध्रुव महाराज जितना बड़ा नहीं है, लेकिन हमारे स्तर पर, अपने आप के स्तर पर जो प्रॉब्लम्स हमें आती है वो आती ही रहती है। तो उस टाइम पे हमारे माता पिता जो होने चाहिए, हमारे जो बंधु लोग होने चाहिए, हमें किसकी ओर भेजना चाहिए? भगवान की ओर भेजना चाहिए, राइट। मेहनत तो सब करेंगे, लेकिन उसके साथ साथ भगवान की कृपा भी अवश्य है और उनकी कृपा के लिए उनकी भक्ति करनी चाहिए, ऐसा हमें समझाना चाहिए। तो एक्चुअली हमारे पास जो सारे संबंधी हैं, जो भौतिक संबंध हैं, उनसे भी बेनिफिट हमें मिल सकता है, लेकिन एक्चुअली अगर हम उसी बेनिफिट में फंस गए तो सबसे इम्पोर्टेंट जो फुलफिलिंग फैक्टर है, राइट, जो जिसकी वजह से हमारे दिल को ठंडक पहुंचेगी, हमें सागर जितना प्यार चाहिए, जो तृष्णा हम में है, राइट, जो प्यास है, उसको बुझाने का अवसर हम छोड़ देंगे, राइट। एक्चुअल में सारे हमारे जो रिलेशनशिप्स हैं उन्हें क्या करना चाहिए, उन्हें कृष्ण का रिप्रेजेंटेटिव बन के कृष्ण की तरफ भेजना चाहिए, राइट। लेकिन क्या हो जाता है, कहीं ना कहीं हमारी अंडरस्टैंडिंग अगर ठीक नहीं है तो हम उसी रिश्तों में फंस जाते हैं और कृष्ण को भूल जाते हैं। तो एक्चुअली ये जो वर्स हैं, स माता स बंधवोपि सह शिक्षेच्छित सदा स्मर्तुम हरेर नामेव केवलम, ऐसा वाला ही एक और श्लोक होता है जहाँ पे बोलते हैं त्वमेव माता च पिता त्वमेव त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव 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 विद्या द्रविणम त्वमेव त्वमेव सर्वम मम देव देव। तो इस श्लोक में क्या बोलते हैं कि त्वमेव माता च पिता त्वमेव, आप ही मेरे माता हो, आप ही मेरे पिता हो, एंड त्वमेव बंधुश्च सखा त्वमेव, तो मेरे बंधु भी आप हो, सखा भी आप हो, राइट। तो ये हो गए व्यक्तियों के बारे में बताया। बाद में नेक्स्ट वाला लाइन क्या बोलते हैं कि त्वमेव विद्या द्रविणम त्वमेव, यानी विद्या नॉलेज भी आप ही हो, द्रविणम यानी जो कैश है, जो संपदा है, जो धन है, वो भी आप ही हो। और लास्ट लास्ट में क्या बोलते हैं, त्वमेव सर्वम मम देव देव, वो भगवान आप सर्वस्व हो, राइट। तो माता पिता और ये जो हमारी विद्या है, हमारी जो धन संपदा है, सब कुछ एक्चुअली भगवान के रिप्रेजेंटेटिव्स होने चाहिए, भगवान के प्रतिनिधि होने चाहिए, राइट। अगर हम भगवान के प्रतिनिधि ना बनकर अगर खुद ही भगवान बनने लगे बच्चों को, तो यहाँ पे गलत हो सकता है। जैसे कि कभी-कभी बहुत सारे बार ऐसी कंप्लेंट आती है पेरेंट्स से कि हमारे बच्चे भक्ति करने लगे हैं और हमें डर है कि वो वैरागी ना बन जाए और पढ़ाई ना छोड़ दे, शादी, गृह गृहस्थी सब कुछ संसार ना छोड़ दे, ऐसा उन्हें डर लगता है। और उनको लगता है कि हर कोई जो भक्ति करता है वो वैरागी बन जाता है, राइट। इसलिए कुछ लोग भी बोलते हैं कि भगवत गीता मैं नहीं पढ़ता क्योंकि मुझे वैराग्य नहीं लेना है, राइट। एक्चुअल में भक्ति केवल वैराग्य की बात नहीं करती है, वो ज्ञान की भी बात करते हैं, वैराग्य की बात करते हैं और कृष्ण संबंध में अपना जीवन बिताने का बात करते हैं, लेकिन सब कुछ छोड़ देने की बात नहीं करते हैं, राइट। रिनंसिएशन यानी वैराग्य एक भाग है भक्ति का, लेकिन भक्ति का पूरा अल्टीमेट गोल वैराग्य नहीं है। अल्टीमेट गोल भक्ति का कृष्ण है, कृष्ण प्रेम है, राइट। तो जब प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं होती है तो क्या हो जाता है, हम डर जाते हैं। बच्चा अगर दारू पीने लग गया, सिगरेट पीने लग गया, घूमने लग गया, क्लब पार्टी करने लग गया, तो सोचेंगे देखो ये तो उम्र है एंजॉय करने की, करने दो, थोड़ी सी बुरी आदत है लेकिन चलो ये तो आजकल कॉमन है ना, ऐसे बोलने लगते हैं। लेकिन अगर बच्चा भक्ति करने लग जाए तो बोलेंगे क्या हो गया इसको इस उम्र में, ये सब करने की क्या जरूरत है, ये तो तब करना चाहिए जब हम किसी के काम नहीं आ सकते, उस टाइम पे हम भगवान के काम आ सकते हैं। ऐसी वाली मेंटालिटी के साथ बहुत लोग जीते हैं। तो वो अपने बच्चों को थोड़ा सा मोल्ड करने के लिए, राइट, वो क्या बोलते हैं, देखो तुम बोल रहे हो कि भगवान ही सब कुछ है, लेकिन उसी भगवान ने ये भी तो बोला है ना कि मातृदेवो भव पितृदेवो भव, यानी माता पिता भी भगवान होते हैं। तैत्तिरीय उपनिषद में ऐसा भी बोला है, राइट। तो हमें फॉलो करना चाहिए ना वो भी, राइट। तुम्हें भक्ति करना है करो, दस मिनट पंद्रह मिनट करो। ये दो दो घंटे का चैंटिंग क्या है, ये दो दो क्लास सुनने क्या है, दो दो घंटे करने क्या है, ये रोज मंदिर जाना क्या है, ये उपवास क्या है, एकादशी क्या है, इतना पागलपन नहीं होना चाहिए। देखो भक्ति करना है थोड़ा सा कर लो, राइट, लेकिन इतना करोगे तो यार ये तो पागलपन हो जाएगा। तो एक्चुअल में लोगों को क्या लगता है, धार्मिक होना मतलब देखो हर संडे को टेंपल जाओ, एक रुपए डालो हुंडी में, भगवान से प्रार्थना करो कि मुझे बुद्धि दो, मुझे विद्या दो, मुझे शक्ति दो, मुझे पैसा दो, मेरी अच्छी बीवी दो, जॉब दो, ये सब पूछना है पूछ लो और बस आ जाना, राइट। बाकी सब बैठ के निस्वार्थ बनकर भगवान के लिए मैं कुछ सब कुछ दे दूंगा एंड ऑल, ये सब करना किसी को पसंद नहीं है। सबको धार्मिक बनना है लेकिन भक्त नहीं बनना है। तो उन्हें लगता है कि देखो ये जो धर्म है, ये जो धार्मिकता है, ये जीवन का एक छोटा सा भाग है, वो भी होना चाहिए, राइट। बहुत सारे लोग तो धार्मिक इसलिए बनते हैं क्योंकि नहीं बनूंगा तो मुझे इज्जत नहीं मिलेगी, राइट, वरना लोग मुझे नास्तिक समझेंगे तो फिर मुझे गलत समझेंगे, इसलिए मैं भी थोड़ा सा धार्मिक बन जाता हूँ। इस वजह से बहुत लोग मंदिर भी जाते हैं और ये ऐसा दिखावा करता है कि देखो मैं भी धार्मिक हूँ, राइट। लेकिन जो भक्ति में एक साधक होता है उसके लिए भक्ति एक जीवन का एक भाग नहीं है, बल्कि उसका जीवन ही भक्ति का एक भाग है, right. So for us bhakti is not part of life, but life itself is part of bhakti, right. हमारा ये जो जीवन है एक्चुअल में हमारा जो पूरा भक्ति हंड्रेड परसेंट हमें कंप्लीट करना है ना, वो कंप्लीट करने के लिए ये जीवन दिया गया, राइट। ये जीवन में भक्ति नहीं है, भक्ति में ही ये जीवन है, राइट। तो ये हम एक्चुअली जान लेते हैं। और भगवत गीता में भी कृष्ण क्या बोलते हैं, स्वकर्मणा तम अभ्यर्चा, यानी तुम जो भी कर रहे हो उसकी थ्रू, उसके थ्रू मेरी पूजा तुम कर सकते हो। कभी-कभी इसका गलत मतलब भी निकाल देते हैं लोग, बोलते हैं कि कर्म ही पूजा है, राइट। एक्चुअली कर्म ही पूजा है, ये गलत है। एक्चुअली सही क्या है, तुम्हारे कर्म के थ्रू भी मेरी पूजा कर सकते हो। स्वकर्मणा तम अभ्यर्च, यानी आप जो भी कर रहे हो उसके थ्रू भी भक्ति कर सकते हो। अगर आप कोई जॉब कर रहे हो तो उसमें भी मूड कैसे रख सकते हो कि देखो ये जो जॉब मिला है कृष्ण की वजह से मिला है और इससे जो रिजल्ट आने वाला है, right, I will offer it to Krishna, right. Offer करना मतलब त्यागना, मतलब पूरी सैलरी दे देना नहीं है, अपने लिए जो जरूरत है वो भी ले लो और भगवान के लिए भी कुछ सेवा के रूप में करना चाहिए। इससे क्या होता है, भगवान के साथ हमारा संबंध बना हुआ रहता है और हम कभी भी अपने अहम के साथ या फिर मिथ्या अभिमान के साथ कभी उड़ने नहीं लगेंगे कि देखो ये मेरा जॉब है, मैं कमा रहा हूँ, सिर्फ मैं ही एंजॉय करूंगा, राइट। अगर हम अपना सारा फल हमारे काम का हम खुद के लिए यूज करेंगे तो प्रॉब्लम ये है कि हम गलत कर बैठेंगे अपने लाइफ के साथ, क्योंकि मिथ्या अहंकार बढ़ता रहेगा और जितना मिथ्या अहंकार बढ़ेगा उतना ही हमारा लंबा समय हो जाएगा यहाँ पे बिताने के लिए। तो मिथ्या अहंकार कम हो जाएगा तभी तो हम आध्यात्मिक जगत जा सकते हैं, इजंट it? मिथ्या अहंकार बढ़ता रहेगा तो फिर इधर ही फंसे रहेंगे ना, बोलेंगे मैं क्यों भगवान के पास जाऊं, मैं इधर ही बैठूंगा, इधर ही एंजॉय करूंगा, राइट। मेरे पैसे है, मेरी मेहनत की कमाई है, मैं अपनी फैमिली को दूंगा, क्यों मैं भगवान को दूं, right. What he has done for me, सब कुछ तो मैंने अकेले किया है। तो ऑलरेडी हमारे पास बहुत सारा मिथ्या अहंकार है और अगर भगवान के साथ संबंध और भी टूटने लगा तो फिर मिथ्या अहंकार की कोई सीमा ही नहीं है, राइट। तो एक्चुअल में देखा जाए तो माता को, पिता को, सबको कृष्ण का प्रतिनिधि बनकर हमें कृष्ण की ओर भेजना चाहिए, राइट। अब ये बात करके हम माता पिता का सम्मान कम नहीं कर रहे हैं, उनका दर्जा कम नहीं कर रहे हैं, राइट। एक्चुअली माता पिता जो करते हैं हमारे लिए, जो हमारे मित्र हमारे लिए करते हैं, हमारे बंधु लोग हमारे लिए करते हैं, जो गवर्नमेंट, समाज, सब कुछ जो हमारे लिए करता है वो भी वास्तविक में अच्छा है और हम उसका आदर करते हैं। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि बस हम इसी में फंसे रहेंगे, राइट। एक्चुअल में देखा जाए तो सेल्फलेस लव जो है, निस्वार्थ प्रेम जो है, वो अगर भौतिक जगत में कहीं दिख सकता है तो वो एक ही जगह पे दिखेगा, वो है एक नवजात शिशु और उसके माता के बीच में जो प्यार होता है, राइट, वो एकदम निस्वार्थ प्रेम होता है। प्रभुपाद बोलते हैं अगर ट्रू लव देखना है इस भौतिक जगत में तो मैक्सिमम कहाँ पे देख सकते हैं, एक नवजात शिशु और उसके माता के बीच में जो होता है वही होता है। यानी जैसे जैसे बच्चे बड़े होते हैं प्रेम कम होने लगता है, कंडीशनल बनने लगता है। लेकिन अनकंडीशनल लव अगर देखना है तो वो होगा न्यू बॉर्न बेबी और उसके मदर के बीच में। उसको छोड़ के बाकी जगह पे हम थोड़ा सा प्रेम देख सकते हैं, लेकिन वो निस्वार्थ बिना कोई शर्तों वाला प्रेम है ऐसा हम बोल नहीं सकते। कोई ना कोई शर्त बीच में आ ही जाती है, देखो ऐसा करोगे तो ही मैं तुमसे प्रेम करूंगा, ऐसा करोगे तो मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तो ये सारे कंडीशंस हमारे जीवन में होते ही हैं, राइट। कितना भी हो, हम ये नहीं बोल सकते हैं कि ये प्रेम हमारे लिए पर्याप्त है, राइट? क्योंकि पर्याप्त हो ही नहीं सकता। हमें कृष्ण प्रेम की इतनी आदत है, हमारा नेचुरल स्वभाव ही है कृष्ण के प्रेम के आधार पर जीवन लेना, राइट, जीवन जगना। तो इतना भी, कितना भी प्रेम हमें माता पिता से मिले वो पर्याप्त नहीं है। तो दो एक्सट्रीम्स होते हैं जो हमें हमेशा गलत फहमी में रखते हैं। एक कि कृष्ण के लिए माता पिता को छोड़ दो, या फिर माता पिता के लिए कृष्ण को छोड़ दो। यानी अगर मैं बोलने लगा कि कृष्ण का प्रेम ही पर्याप्त है मेरे लिए, माता पिता जरूरत नहीं है, ये कहना भी गलत है, क्योंकि कृष्ण का प्रेम क्या है ये हमें अपने माता पिता के प्रेम से ही अनुभव होता है। देखो, माता पिता भी किसने भेजे हैं, राइट? एक व्यक्ति शादी करता है, उसके बाद बच्चे पैदा करता है, तो एक स्त्री अपने गर्भ धारण करके एक बच्चे को जन्म देती है, लेकिन उसके अंदर आत्मा को भेजता कौन है, राइट? कृष्ण भेजते हैं। और जब वो बच्चा पैदा होता है तो स्त्री के स्तन में दूध कहाँ से आता है, राइट? वो भी कृष्ण अरेंज करते हैं। मतलब प्रेगनेंसी के पहले दूध नहीं होता है और प्रेगनेंसी के बाद में दूध आ जाता है, राइट? तो स्तनपान करने का अरेंजमेंट, व्यवस्था भी कौन कर रहे हैं? कृष्ण ही कर रहे हैं। तो कृष्ण एक तो गर्भ धारण करने की शक्ति देते हैं, उसमें बीज देते हैं, उसके बाद में स्तनपान करने की व्यवस्था करते हैं और पेरेंट्स के साथ थ्रू उनकी बॉडी का निर्माण करते हैं, उनका पोषण करते हैं, सब कुछ व्यवस्था कृष्ण कर रहे हैं, राइट? तो जब कृष्ण सब कुछ व्यवस्था कर रहे हैं हमारे थ्रू, तो हमारी जिम्मेदारी है कि हम अपने बच्चों को ये समझाएं कि देखो, मैं, हम तो आपके माता-पिता हैं, हम भी योगदान कर रहे हैं आपके जीवन में, लेकिन हम भी वो योगदान, वो प्रेम क्यों दे पा रहे हैं? क्योंकि कृष्ण हमें देने की इजाजत दे रहे हैं और हमें देने के लिए हमें सज कर रहे हैं, तभी तो हम दे पा रहे हैं, राइट? तो आपको हमसे प्रेम रहना चाहिए, लेकिन आपको कृष्ण से भी प्रेम होना चाहिए, because सबका मूल कारण वही है। जब हम ऐसा उन्हें शिक्षा देंगे ना, तो वो कभी भी माता-पिता को कम नहीं करेंगे, वो प्रॉपरली बैलेंस करेंगे माता-पिता को, अपने बंधुओं को, अपने मित्रों को और कृष्णा के साथ भी। हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप्स भी प्रॉपरली मेंटेन करेंगे, वर्टिकल रिलेशनशिप्स भी प्रॉपरली मेंटेन करेंगे। तो अगर हम एक्सट्रीमली सोचने लगे कि देखो मेरे माता-पिता ही मेरा जीवन है, अगर वो खुश है तो बाकी मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, अगर हम ऐसे जा रहे हैं तो क्या हो सकता है कभी-कभी माता-पिता को खुश करने के चक्कर में हम गलत काम भी कर सकते हैं, राइट? लेकिन अगर हमारा बैलेंस बना है कि देखो माता-पिता को भी सेटिस्फाई करना है, उसके साथ-साथ कृष्ण को भी सेटिस्फाई करना है, तो हमारे जीवन में कोई गलती हो नहीं सकती। अगर गलती भी होगी तो उससे हम सुधार लेंगे, उससे उभर कर ऊपर उठेंगे। तो हर माता-पिता को, हर मित्र को, हर बंधु को क्या सिखाना चाहिए कि ये सिखाना चाहिए कि देखो जो कुछ भी तुम्हें मिल रहा है किसी और व्यक्ति के साथ वो तो ठीक है, लेकिन वो भी कौन है? वो भी कृष्ण के ही एजेंट है, राइट। तो तुम उस व्यक्ति को भी कृतज्ञ हो सकते हो, लेकिन उसके साथ साथ कृष्ण को भी कृतज्ञ होना जरूरी है, क्योंकि सब कुछ source of everything is he only. अहम सर्वस्य प्रभाव मत्तः सर्वम प्रवर्तते, सब कुछ जो कृष्ण से ही आ रहा है, राइट। तो हम कैसे बोल सकते हैं कि देखो जो मेरे सामने व्यक्ति दिख रहा है बस वही काफी है, कैसे बोल सकते हैं हम? बोलना नहीं चाहिए, इजंट it, right? क्योंकि सब कुछ कृष्ण से आ रहा है, अब इनके थ्रू आ रहा है तो उनके लिए हमें रिस्पेक्ट, आदर, उनके लिए प्रेम रखना चाहिए, राइट। लेकिन ऐसा नहीं बोलना चाहिए कि बस दिस इज अल्टीमेट, राइट। तो क्या हो जाता है कि कुछ रिलेशनशिप्स जो होते हैं हमारे जीवन में वो एनिमिकल हो सकते हैं, मतलब उनसे थोड़ी सी शत्रुता हो सकती है, थोड़ी सी अनबन हो सकती है, तनाव हो सकता है उन रिश्तों में, राइट। तो अगर ऐसे कोई रिश्ते हैं हम में, राइट, तो उनके साथ भी हमें अच्छा बर्ताव करना चाहिए, मैक्सिमम उन्हें भी रिस्पेक्ट देना चाहिए, उनसे भी प्रेम पूर्वक रहने का प्रयास करना चाहिए। अगर नहीं कर सकते तो एटलीस्ट थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करके उनके साथ अच्छे संबंध बनाए रखने का प्रयास कर सकते हैं। क्यों? क्योंकि वो भी कहीं ना कहीं कृष्ण ने ही हमारे जीवन में उनको भेजा है, राइट। तो एक्चुअल में देखा जाए तो अगर हम ऐसे रिश्तों में थोड़ा सा तनाव आ गया तो उनके साथ अगर गलत बिहेव करने लगे तो क्या हो जाता है, उनको हम भक्ति करने की प्रेरणा नहीं दे सकते, राइट। अगर उन्हें लगने लगा कि ये इंसान गलत है, ये मेरे साथ गलत करता है, तो क्या हो जाएगा, जो भी ये इंसान करता है वो भी गलत बन जाएगा। मान लो अगर मैंने आपको चीट किया, राइट, और मैं भक्ति का प्रचार कर रहा हूं तो भक्ति भी चीटिंग ही लगेगी। क्यों? क्योंकि अरे ये व्यक्ति ही चीटर है, तो जो कुछ भी ये कर रहा है ना वो चीटिंग ही होगा, राइट। कभी-कभी अगर हमको कोई व्यक्ति पसंद है तो वो जो कुछ भी करता है ना वो भी हमें पसंद आता है। क्यों? क्योंकि ये, ये व्यक्ति अच्छा है, ये जो भी करता है ये सही करता है, तो ऐसा हमारा विश्वास बन जाता है, इजंट it? तो this is what actually makes us more inclined towards bhakti, यानी हमारी वजह से किसी और को भी भक्ति को प्रेरणा मिल सकता है, राइट। तो एक एग्जाम्पल है, एक लीला है एक भक्त के जीवन का। तो जुहू टेम्पल में, I think Juhu या फिर पुणे में एक ब्रह्मचारी ज्वाइन करना चाहते थे, राइट, मंदिर को, आश्रम ज्वाइन करना चाहते थे, वो ब्रह्मचारी बनना चाहते थे, राइट। तो उन्होंने जब ये विषय की चर्चा की अपने घर में, राइट, तो फिर उसके पिता ने बोला कि अगर तू ब्रह्मचारी बना, राइट, तो तेरा और मेरा रिलेशनशिप कट, राइट, आज से तू इस घर में पैर नहीं रखेगा, राइट। तो उसने बहुत विचार किया और उसने डिसाइड कर लिया कि नहीं, मुझे ब्रह्मचारी ही बनना है। और क्या हुआ, रिश्ता खराब हो गया, राइट। उस पति मतलब उसके माता पिता ने, स्पेशली पिता ने तो ये घोषित कर दिया कि अब तुम मेरे लिए मरने के बराबर हो, that means you are dead for me, right, अब तुम मेरे जीवन में हो ही नहीं सकते। तो कुछ साल ऐसे बीत गए, वो ब्रह्मचारी बन गए, राइट, और इनके जीवन में भी ये आगे चले गए। कुछ साल बाद जैसे वो वृद्ध अवस्था में थे तो उन्हें बहुत मतलब तबीयत खराब थी और अभी उनके कुछ ही दिन बचे थे उनके जाने के।
और उनके ये पुत्र को छोड़कर भी उनके दो और पुत्र हैं, राइट। जो ब्रह्मचारी बना उसको छोड़कर भी दो भाई है उसके, राइट। तो ये जो दो लोग हैं, जो उनके दो अलग पुत्र हैं, ये एक्चुअली इनके मरने से पहले ही पूरा जुगाड़ करने लगे, कैलकुलेशन करने लगे कि इनके जाने के बाद किसको कितना मिलने वाला है, राइट। तो यानी वो मरने से पहले ही उनके पूरे प्रॉपर्टी का बंटवारा करना, उसके डिस्कशन करना स्टार्ट कर दिया। तो ये सब देख के उनको लगा कि देखो ये जो बच्चे कैसा बर्ताव कर रहे हैं, इसके हिसाब से ऐसा लग रहा है कि मेरे जाने के बाद मेरी पत्नी का भी ये शायद ख्याल नहीं रखेंगे, राइट। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने बोला उनके पत्नी से कि देखो कुछ प्रॉपर्टी है जो मैंने तुम्हारे नाम पर कर दी है और कुछ पैसे हैं जो तुम्हारे नाम पर हैं, तो तुम इसके बारे में देख लो। एंड ये जो इनकी पत्नी है ये ज्यादा पढ़ी लिखी नहीं है, तो ये सब फाइनेंसेस ये सब वो मैनेज नहीं कर पाती हैं, राइट। तो उनको पता है, तो उन्होंने क्या बोला, देखो अगर आपको कोई गाइडेंस चाहिए, आपको कोई कंफ्यूजन है, तो आप किससे पूछो, आप जाके आपके ब्रह्मचारी पुत्र से पूछो, राइट। तो उस व्यक्ति के लिए जब वो ब्रह्मचारी बन गया था उनका बेटा, तो उनके लिए मरने से बराबर था, right. He was dead for him. But जब ये बात आई तो उन्होंने क्या बोला, देखो इन दोनों पे भरोसा मत करना, ये मेरे होते हुए टाइम पे भी इनको मेरे से ज्यादा मेरी प्रॉपर्टी की पड़ी हुई है, इसलिए ये दोनों तुम्हें प्रॉपरली गाइड नहीं करेंगे। तुम किससे गाइडेंस लो, उस ब्रह्मचारी पुत्र से गाइडेंस लो, वो तुमको सही गाइडेंस देगा। क्यों? क्योंकि उसको कुछ भी नहीं चाहिए। तो definitely he is a well wisher for you, तो उससे ही सजेशन लेना। तो ये भावना उस पिता में क्यों आई, क्योंकि पुत्र को तो बोल दिया पिता ने कि तुम मेरे लिए मर चुके हो, लेकिन पुत्र ने पिता को रिजेक्ट नहीं किया। जब भी उसकी जरूरत पड़ी, राइट, वो आया और उन्हें डॉक्टर के पास लेके गया, उनके साथ थोड़ी सेवा की, तो ये सब चला इस बीच में। तो उस वजह से उन्हें क्या भावना आई कि यार मैंने तो अपने पुत्र को रिजेक्ट कर दिया था, लेकिन मेरे पुत्र ने, मेरे बेटे ने मुझे रिजेक्ट नहीं किया, राइट। और ऊपर से उसने ये बात अंदर नहीं रखी कि मेरे बाप ने मुझे घर से निकाल दिया, अब मैं उस घर की तरफ कभी भी नहीं देखूँगा, जहाँ पे मेरी इज्जत नहीं है मैं कभी नहीं जाऊँगा, ऐसा बर्ताव नहीं था उसका, राइट। मुझे पता है कि मेरे निर्णय से मेरे पिता एकदम दुखी हैं, बट फिर भी वो मेरे पिता ही हैं और जब भी उन्हें मेरी जरूरत होगी मुझे वहाँ पे उपस्थित होना चाहिए। ऐसी उनकी विचारधारा थी, इसलिए उनको प्रेरणा मिली और उनको भरोसा करने लायक लगा, राइट। इसलिए लास्ट में क्या बोला उसके पत्नी को कि आप सिर्फ अपने ब्रह्मचारी पुत्र से ही गाइडेंस लो। तो एक्चुअल में हमारा जो सदाचार है वो दूसरों को प्रेरणा दे सकता है भक्ति करने के लिए, एटलीस्ट भक्ति के बारे में अच्छे विचार रखने का तो प्रेरणा दे सकता है, राइट। तो कभी-कभी क्या होता है कि माता-पिता के वजह से हम भक्ति से थोड़ा सा दूर हो सकते हैं या फिर थोड़ा सा तनाव आ सकता है। कभी कभी लग सकता है कि देखो कृष्ण माता पिता के कॉम्पिटिटर बन गए। मतलब एक्चुअली कृष्ण क्या होना चाहिए? कृष्ण संबंध में माता पिता आना चाहिए, लेकिन कभी कभी क्या हो जाता है, हम कृष्ण की ओर मुड़ने लगते हैं तो माता पिता को लगने लगता है कि देखो ये हमसे दूर हो रहा है, कृष्ण के पास हो रहा है, राइट? तो ये प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग नहीं रहता है अगर हम भक्त नहीं है। लेकिन अगर हम भक्त हैं तो हमारा अंडरस्टैंडिंग हो जाएगा कि वो जितना कृष्ण के पास जाएगा ना, उतना ही हमारे पास रहेगा, राइट? भले ही वो फिजिकली हमारे पास ना हो, लेकिन उसके मन में हमेशा हमारे लिए आदर और प्रेम रहेगा, राइट? क्योंकि कृष्ण के पास जाते हैं तो हमें क्या मिलता है? कृष्ण प्रेम मिलने का अवसर होता है। तो कृष्ण प्रेम मिल गया तो इतना बड़े तादाद में मिल जाता है हमें कि हम, हमारे पास सबके लिए प्रेम हो जाता है। श्रील प्रभुपाद बोलते हैं लव कृष्णा लव ऑल, यानी अगर आप कृष्ण से प्रेम कर सकते हो तो इस बदले में आपको इतना प्रेम मिलेगा कि पूरे जगत के लिए आपके पास प्रेम होगा। लेकिन अगर कृष्ण से आप प्रेम नहीं करते हो तो आपके हृदय में जितनी भी करुणा प्रेम है ना, वो लिमिटेड है। एक या दो लोगों को दे पाओगे, बाद में खाली हो जाएगा तुम्हारा अकाउंट। लेकिन अगर कृष्ण के साथ संबंध जुड़ा है तो कंटिन्यूअस अनलिमिटेड सप्लाई रहेगा। तो अगर हम माता पिता हैं, अगर हम भक्त हैं, तो ये बात हमें समझना चाहिए कि अगर बच्चे भक्ति में जाएँगे तो एक्चुअल में वो हमसे और भी ज्यादा प्रेम करेंगे और भी ज्यादा हमारा टेक केयर करेंगे। आज की डेट में सर्वे भी कर लो ना, तो भक्त लोग ही हैं जो माता पिता को अच्छे से देख पाते हैं, राइट? क्यों? क्योंकि वो समझते हैं कि देखो माता पिता भी कृष्ण के रिप्रेजेंटेटिव है और उनकी वजह से ही मेरा जीवन है, राइट? तो जो भी एक अच्छा भक्त होता है, जो मैच्योर्ड भक्त होता है, वो अपने माता पिता को, अपने संबंधों को, अपने बीवी बच्चों को, सबको कृष्ण के साथ जोड़ने का प्रयास करता है और सबको ये समझाने का प्रयास करता है कि देखो मैं एक निमित्त मात्र हूँ, मैं आपकी देखभाल कर रहा हूँ, लेकिन वो कृष्ण की कृपा की वजह से है। तो कृष्ण ने मुझे नियुक्त किया है आपकी सेवा करने में, आपकी देखभाल करने में, राइट? और मैं नहीं भी रहूँगा तो भी कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि कृष्ण हमेशा आपके साथ रहेंगे, राइट? तो हम देखते हैं ध्रुव महाराज के पास टाइम पे कि क्या हुआ, उन्होंने छह महीने जंगल में बहुत घोर तपस्या की और उन्हें क्या मिला? उन्हें ब्रह्मा जी से भी ज्यादा यानी ध्रुवलोक मिल गया उनके लिए। और जब वो वापस आए, राइट, जब वो चले गए थे तब उत्तानपाद को पता चला कि उनके बेटे घर छोड़कर जंगल चले गए, तो उन्हें बहुत दुख हुआ, राइट? और उन्होंने सुनीति से आके माफी मांगी कि मेरी वजह से एक्चुअली जो एक छोटा सा बालक है, राइट, वो जंगल में जाना पड़ा उसके लिए। और सुनीति ने जो बर्ताव किया ध्रुव महाराज से, उन्हें बोला कि देखो तुम किसी के बारे में भी कुछ भी बुरा मत सोचो। यानी उनके पास अवसर था उनकी बुराई करने के लिए, सुरुचि की बुराई करने के लिए, लेकिन कितना करुणामय करुणामय बर्ताव था उनका, ये देखकर सुरुचि भी पिघल गई।
कि बोले कि इतना वैर रखने का अवसर था, लेकिन उन्होंने सिर्फ मित्रता ही बनाए रखी और उन्होंने ध्रुव महाराज को कुछ भी विष ऐसा नहीं घोला मेरे बारे में जिसकी वजह से वो मुझे और द्वेष करने लगे, राइट। तो ये बर्ताव देखकर सुरुचि भी क्या हो गया, वो भी पिघल गई। और जब ध्रुव महाराज वापस आए छह महीने तपस्या करके वर लेकर भगवान से, तो सब कुछ सब लोगों ने उनको welcome किया, राइट। उन्होंने अपने ब्रदर के साथ, उत्तमा के साथ कोई वैर नहीं रखा, अपने पिता को भी माफ कर दिया, अपनी माता जो भी सुरुचि है उनको भी माफ कर दिया, और वो अपनी माता के पास वापस भी आ गए। यानी एक माता भक्त थी, इसकी वजह से देखो कितनी चीजें बिगड़ने से बच गई, राइट। तो भक्ति हमारे संबंधों को और भी अच्छा बनाती है। It will make our relationships more richer, right. Enrichment जो होता है, मतलब जो रस होता है संबंधों में, वो बढ़ता है और अच्छा होता है। क्यों? जब हम कृष्ण के संबंध में होते हैं, राइट। तो जो हमें भक्ति देते हैं या फिर भक्ति करने की प्रेरणा देते हैं, उन्हें याद रखना चाहिए जब हम चैंटिंग करते हैं। और जो हमारे साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते हैं, हमारे साथ बुरा करते हैं या कुछ भी करते हैं, उनके साथ हम पलट कर अच्छा बर्ताव करेंगे तो क्या हो जाएगा, हमारी वजह से उनको भक्ति करने की प्रेरणा मिल सकती है। कुछ लोगों से हमें प्रेरणा मिलती है भक्ति करने के करने की, और हमारे बर्ताव से किसी और को प्रेरणा मिलती है भक्ति करने के लिए। तो ये संबंधों को सारे जब हम कृष्ण के साथ जुड़ने का प्रयास करेंगे तो सारे भौतिक संबंध भी आध्यात्मिक बन जाएँगे और वो भी आध्यात्मिकता की ओर देखना शुरू करेंगे, उस मार्ग पर चलना शुरू करेंगे। तो अगर हम माता पिता हैं तो हमें भगवान का प्रतिनिधि बनना चाहिए, और अगर हम बच्चे हैं, हम अगर साधक हैं, तो हमें ऐसी भक्ति करनी चाहिए, ऐसा बर्ताव रखना चाहिए अपने पेरेंट्स के साथ, अपने मित्रों के साथ, बंधुओं के साथ, कि उन्हें भी प्रेरणा मिलनी चाहिए कि देखो ये होता है भक्ति का बेनिफिट। भक्ति करो सब कुछ ठीक हो जाएगा, राइट। प्रभुपाद कभी नहीं बोले कि देखो घर बार छोड़ दो और भक्ति करो। प्रभुपाद बोले सबको भक्त बनाओ, राइट। और कहीं आपको जाने की आवश्यकता नहीं है। आप क्या करो, आप अपने घर को ही मंदिर बना दो। अगर आप घर छोड़कर मंदिर नहीं आ सकते ब्रह्मचारी की तरह, तो गृहस्थ बन जाओ और घर को ही मंदिर बना दो, राइट। तो बहुत सारे लोगों को कंफ्यूजन रहता है कि यार भक्ति से क्या लोग वैराग्य ले लेंगे, राइट। तो हमें वैराग्य किससे लेना है? भौतिक इच्छाओं से वैराग्य लेना है, भौतिक जगत से वैराग्य लेना है, लेकिन सारे चीजों को वैराग्य के नाम पर त्याग नहीं देना है, राइट। सो अनुकूल्यस्य संकल्पम प्रतिकूल्यस्य वर्जनम। <clears throat> एंड इसको क्या करना है, अपने को हर चीज को कृष्ण संबंध में देखना है, राइट। सो कृष्णानुशीलन मतलब सब कुछ कृष्ण संबंध में देखने लगेंगे तो उसको बोलते हैं युक्त वैराग्य, राइट। तो हमें चैतन्य महाप्रभु ने, हमारे आचार्यों ने क्या दिया, हमें युक्त वैराग्य दिया। एक्चुअली कोई भी भक्ति में लैपटॉप मोबाइल यूज नहीं करना चाहिए, राइट। लेकिन अगर हम मोबाइल और लैपटॉप यूज कर रहे हैं कृष्ण की कथा सुनने के लिए तो उसको बोलते हैं युक्त वैराग्य। अगर हम अच्छे कपड़े पहन रहे हैं ताकि हम अच्छा सा एक कृष्ण का प्रतिनिधि प्रतिनिधि बनकर भक्ति का प्रचार कर रहे हैं, तो अच्छे कपड़े पहनना भौतिक इच्छा में नहीं आता है, वो भी कृष्ण संबंध में आ जाता है। अगर हमें लगता है कि देखो मैं अच्छा सा फ्लाइट लेके ट्रैवल करूँगा तो मेरे पास बहुत टाइम होगा प्रचार करने के लिए, ट्रेन से जाऊँगा तो चार चार दिन लग जाएँगे, अगर ऐसा है तो फ्लाइट में जाना भौतिक इच्छा नहीं है, वो भी कृष्ण संबंध में है। क्योंकि ऐसा बोलते हैं कि देखो संन्यासी को ट्रेन नहीं चढ़ना चाहिए, बस नहीं चढ़ना चाहिए, समुद्र के पास मतलब पार नहीं जाना चाहिए, तो ऐसे सारे रूल्स रहते हैं। लेकिन ये सब रूल्स वैराग्य के अंदर आते हैं तब तक जब तक भक्ति का प्रचार हो रहा है और भक्ति का जो मिशन है वो फुलफिल हो रहा है। अगर नहीं हो रहा है तो उसको भी हम इंक्लूड कर सकते हैं, राइट। तो प्रभुपाद ने किसी को भी रिजेक्ट करने के लिए नहीं बोला, प्रभुपाद ने बोला वो रिजेक्ट करो जिससे हमारे भक्ति में बाधा आ सकती है, राइट। और भक्ति में वास्तव में वो बाधा आ रहा है नहीं आ रहा है, ये हमें वरिष्ठ वैष्णवों से गाइडेंस लेके देखना चाहिए, राइट। तो इसलिए हमें क्या करना चाहिए, properly A B C D follow करना चाहिए। हमें भक्तों के संग में रहना चाहिए, श्रील प्रभुपाद की किताबें पढ़नी चाहिए, चैंटिंग अच्छे से करनी चाहिए, प्रसाद खाना चाहिए, अच्छे से सुनना चाहिए, राइट। उसकी वजह से क्या होता है, हमें हमारे जो रिलेटिव्स है, हमारे जो फ्रेंड्स है, हमारे माता पिता सब कुछ है, उनके साथ भी हमारा संबंध बनाए रहेगा ठीक ठीक तरीके से, और उसके साथ साथ कृष्ण से भी संबंध जुड़ा रहेगा और हम अच्छे से रहेंगे अपने माता पिता के साथ, राइट। कभी कभी क्या होता है कि कुछ लोग भक्ति करते करते ना अपनी पढ़ाई को इग्नोर कर देते हैं, राइट। तो ये गलत है। जब राधना राधेश्याम प्रभु ने आई वाई एस यानी इस्कॉन यूथ सर्विसेज को स्टार्ट किया था, राइट, ऑलमोस्ट 25 साल पहले, उस टाइम पे उनके जो गुरु महाराज हैं परम पूज्य राधानाथ स्वामी महाराज, उनसे पूछा था कि देखो मैं ये करना चाहता हूँ महाराज, तो मुझे क्या करना चाहिए। तो राधानाथ स्वामी महाराज ने बोला देखो तुम ये जो स्टार्ट कर रहे हो ना, इसमें सारे स्टूडेंट्स जुड़ने वाले हैं, राइट। तो मैं नहीं चाहता हूँ कि भक्ति में आने की वजह से उनकी पढ़ाई में कोई बाधा आए, राइट। एक्चुअली तुम्हें ऐसा सिस्टम बनाना चाहिए कि वो तुमसे जुड़कर अपने मार्क्स में और ज्यादा प्रगति करे। मतलब पहले अगर सिक्सटी परसेंट आ रहा है तो उनको सेवेंटी एटी आना चाहिए, ऐसा सिस्टम बनाओ। क्योंकि अगर लोग पढ़ाई पे ध्यान नहीं देंगे भक्ति करते, तो क्या हो जाएगा, भक्ति का गलत प्रचार हो जाएगा। उनको लगेगा कि भक्ति उनके लिए है जो किसी काम के नहीं है, राइट। जैसे बहुत सारे लोग हमारे रिलेटिव्स बोलते रहते हैं हमारे मरने के बाद कि राम नाम सत्य है, राइट। लेकिन जब हम जीवित हैं तब अगर हम हरे रामा हरे कृष्णा कर रहे हैं तो बोलते हैं राम नाम वेस्ट है, राइट। तो अभी ये पढ़ाई करने का टाइम है, कमाने का टाइम है, अभी ये जो राम नाम ले रहे हो ये वेस्ट है, लेकिन मृत्यु के बाद वही राम नाम क्या हो जाता है, सत्य हो जाता है, राइट। तो ये मिसअंडरस्टैंडिंग है, ये मिसपरसेप्शन है भक्ति के बारे में। एक्चुअली राम नाम हमेशा ही सत्य है, वो मृत्यु के बाद में भी सत्य है, जब हम जीवित हैं तब भी सत्य है। लेकिन अगर हम यही सोचने लगे कि देखो पहले मैं कमा लेता हूँ, पहले मैं पढ़ लेता हूँ, शादी कर लेता हूँ, बच्चे पैदा कर लेता हूँ, जब मैं रिटायर हो जाऊंगा किसी काम करने के लिए मैं लायक नहीं रहूंगा, तब जाके मैं भक्ति करूंगा, अगर ऐसी विचारधारा है और अगर ऐसी विचारधारा हम अपने बच्चों को दे रहे हैं या फिर हम अपने माता पिता से ले रहे हैं, तो ये गलत है, राइट। कौमारम आचरेत प्राज्ञ, प्रहलाद महाराज ने क्या बोला, पांच साल की उम्र में भक्ति करना स्टार्ट करना चाहिए, राइट। तो किसी ने नहीं बोला कि पढ़ाई छोड़ देनी चाहिए या फिर घर बार त्यागना चाहिए, राइट। वो तो अलग स्टेज है, वो संन्यास वानप्रस्थ वो अलग है, लेकिन उसके बीच में भी ब्रह्मचर्य और गृहस्थ सब कुछ स्टैंडर्ड लाइफ है हमारे पास, वर्णाश्रम धर्म है, उसको फॉलो करना चाहिए, राइट। तो ये जो श्लोक हमें पढ़ाता है कि देखो सब कुछ इम्पोर्टेंट है, लेकिन सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट कौन है, कृष्ण। अगर सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज जो है उसका हमने प्रॉपरली अंडरस्टैंड करके टेक केयर कर लिया, बाकी सारे इम्पोर्टेंट चीज भी बैलेंस हो जाएंगे, राइट। एक बार अगर जो वर्टिकल रिलेशनशिप है वो प्रॉपरली स्टैंडर्डाइज हो गया, तो ये जो बाकी हॉरिजॉन्टल रिलेशनशिप है इसमें भी हम समन्वय लेकर आ सकते हैं, राइट। तो एक बार हम <clears throat> इसको समराइज कर लेते हैं। तो हमने क्या क्या बोल के शुरू किया कि भक्ति भी संबंधों के बारे में भी, संबंधों के बारे में है, और सबसे बड़ा संबंध जो जो हमको पुनः स्थापित करना है वो किसके साथ, वो कृष्ण के साथ। और जो सारे हमारे रिलेशनशिप्स है वो इम्पोर्टेंट है, उनसे जो हमें प्रेम मिलता है, टेक केयर जो होता है हमारा, वो सब वास्तव है, लेकिन वो टेम्पररी है। और कृष्ण जो है उनके साथ जो हमारा संबंध है, उनका जो प्रेम है वो परमानेंट है। तो हमें उस पे भी ध्यान देना चाहिए, और उस पे अगर हम प्रॉपरली ध्यान देंगे तो ये हमारे सारे रिलेशनशिप्स भी स्पिरिचुअलाइज हो सकते हैं, राइट। तो फ्रस्ट्रेशन जो है हमारे जीवन में वो हमेशा बुरा नहीं होता है। अगर वो हमें आध्यात्मिक मार्ग पर लेके जा सकता है, उसकी ओर हमें देखने के लिए मजबूर कर सकता है, तो वो ठीक ही है। हम भले ही हिप्पी की तरह शुरू करें, लेकिन अल्टीमेटली हैप्पी बन सकते हैं, क्योंकि ये दुखालयम है, अशाश्वतम है। तो यहाँ पे हम फ्रस्ट्रेट होने ही आए हैं, राइट। यहाँ पे फ्रस्ट्रेट नहीं होंगे तो फिर भगवत धाम की और भगवान की बात क्यों करेंगे। जैसे हमने बोला कि कलयुग में दुखी लोग ही भगवान के पास आते हैं, राइट। बाकी सब चीजों के लिए कोई ना कोई मार्ग मिल जाएगा, लेकिन दुख का हारण करने वाले भगवान एक ही हैं, राइट। और हमेशा हर दुख को हम स्पिरिचुअल इंक्वायरी में बदलना चाहिए, तब जाके क्या हो जाएगा, हमारा पूरा जीवन आध्यात्मिक हो सकता है। भले ही हम भौतिक चीजें कर रहे हो, जैसे जॉब कर रहे हैं या फिर हमारे माता पिता को या फिर बच्चों को संभाल रहे हैं, वो भौतिक लग सकता है, लेकिन अगर कृष्ण संबंध में देखना शुरू करेंगे, उसको आध्यात्मिकता में बदलेंगे, तो सब कुछ हमारे लिए आध्यात्मिक ही होगा। There is no material life, spiritual life.
Everything is spiritual life only right तो हमने ध्रुव महाराज के पास टाइम से देखा कि कैसे उनकी माता एक भक्त होने के कारण कितने बड़े प्रॉब्लम्स को उन्होंने अच्छे से सॉल्व कर लिया। मतलब सब खुश हो गए क्योंकि उन्होंने क्या किया? ध्रुव महाराज के एंगर को, ध्रुव महाराज के फ्रस्ट्रेशन को कृष्ण से कनेक्ट कर दिया राइट उन्होंने आशीर्वाद दिया, मार्गदर्शन किया ताकि वो जीवन में आगे बढ़े। और आज ध्रुव महाराज के बारे में इतने करोड़ों साल बाद हम बात कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि उन्होंने ऐसा किया है राइट तो एक माता जब भक्त होती है तो अच्छे से मार्गदर्शन कर पाती है, उसकी वजह से भौतिक स्तर पर भी और आध्यात्मिक स्तर पर उनके बच्चों का बहुत ही प्रगति होता है। फिर हमने देखा कि कैसे माता पिता को एक्चुअली रिप्रेजेंटेटिव बनना चाहिए भगवान के राइट ना ही ये बोलना चाहिए कि हम भगवान हैं। देखो प्रॉब्लम क्या है? मातृदेवो भव, पितृदेवो भव। तो इसमें क्या बोल रहे हैं कि माता भगवान के समान है, पिता भगवान के समान है। अब प्रॉब्लम ये आती है कि माता बोलती है कि बच्चा इंजीनियर बनेगा और पिता बोलते हैं कि बेटा डॉक्टर बनेगा। अब कौन से भगवान को फॉलो करे? माता भी भगवान है, पिता भी भगवान है। माता बोल रही है इंजीनियर बनना है, पिता बोल रहे हैं डॉक्टर बनना है, तो किसको फॉलो करना है, राइट? तो एक्चुअली क्या हो जाता है, कभी-कभी हम अपने आप को इतना बड़ा दिखाते हैं अपने बच्चों के सामने कि वो उनका जो लाइफ का रियल मीनिंग है ना, वो उससे भटक जाते हैं, राइट? तो मातृदेवो भव पितृदेवो भव का मीनिंग क्या है कि माता और पिता भगवान के प्रतिनिधि है, वो स्वयं भगवान नहीं है। और उनका उत्तरदायित्व क्या है कि वो भगवान की तरफ अपने बच्चों को लेके जाए। उसकी वजह से क्या होगा, उनका भी बहुत बेनिफिट होगा। देखो चार नियमों का पालन करते हैं हम भक्ति में, राइट? क्या नो मीट ईटिंग, मांसाहार नहीं करेंगे, नो इलिसिट सेक्स, किसी विवाहित संबंध नहीं रखेंगे, राइट? और क्या है, नो इंटॉक्सिकेशन, सिगरेट दारू चाय कॉफी भी नहीं पीना है, और नो गैम्बलिंग यानी जुआ नहीं खेलना है, शॉर्ट टर्म शॉर्टकट नहीं लेना है लाइफ में पैसा कमाने का। तो यही तो चाहते हैं हम अपने बच्चे ना करें, राइट? तो जो हम बच्चों की सिक्योरिटी, जो हम उनका चरित्र बनाना चाहते हैं, वो सब भक्ति से ऑटोमेटिकली बन सकता है। सेपरेटली हमको कोई मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है, राइट? हम में से कौन है जो ये नहीं चाहता कि ये चार नियमों का पालन हमारे बच्चे ना करें, राइट? हम सब चाहते हैं। और वो कैसे हो सकता है? भगवान का नाम नहीं है तो ये चार नियम पालन करने की शक्ति कहाँ से मिलेगी, राइट? प्रभुपाद बोलते हैं कि morality without God consciousness is impossible. इसलिए हम बहुत सारी अच्छी आदतें बनाने का प्रयास करते हैं लेकिन बनते नहीं है। क्यों? क्योंकि कृपा चाहिए, शक्ति चाहिए अच्छी आदतों के लिए, राइट? पूरा भौतिक जगत हमें गलत आदतें देने में तुला हुआ है और हम अच्छा बनने का प्रयास कर रहे हैं, तो उतनी शक्ति नहीं है इस जग के विरुद्ध जाकर अच्छे आदतें बनाना। उसके लिए क्या चाहिए? भगवान से शक्ति चाहिए। और शक्ति कहाँ से मिलती है? नाम जप से मिलती है, भक्ति करने से मिलती है, राइट? तो हमारे बच्चों को भक्ति देना मतलब सबसे बेस्ट चीज देना। क्यों? क्योंकि आप उनको धन संपदा दे दो, क्या हो जाएगा? खर्च हो जाएगा थोड़े टाइम में। कितनी भी प्रॉपर्टी दे दो खत्म हो जाएगी, राइट? कितने भी आप उनको नॉलेज दो, वो शायद अपने इसके साथ टाइम के साथ भूल सकते हैं। कितना भी बड़ा साइंटिस्ट हो, साठ सत्तर साल के बाद उसको कुछ याद नहीं रहता है, राइट। धीरे धीरे से हमारी मेमोरी लॉस होती रहती है। तो ना ज्ञान, जो मटेरियल ज्ञान है वो, ना ही धन संपत्ति, सब कुछ खत्म हो जाएगा, लेकिन कभी भी ना खत्म होने वाली चीज क्या है? स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात् नेहाभिक्रमनाशोस्ति प्रत्यवायो न विद्यते स्वल्पमप्यस्य धर्मस्य त्रायते महतो भयात्। भगवत गीता में बोलते हैं कृष्ण की ये जो मार्ग पर थोड़ा सा भी हम प्रयास कर लेना, थोड़ी सी भी मेहनत कर ले, थोड़ा सा भी एफर्ट लगा ले, वो हमारे लिए परमानेंट बेनिफिट बन जाएगा, राइट। और इतना सा एफर्ट भी हमें बहुत सारे प्रॉब्लम्स भी बाहर निकल सकता है। जो भक्ति हमारी है वो हमारे साथ ही रहेगी, राइट। एक बार अपने अगर अपने बच्चों को हमने हरिनाम दे दिया ना, राइट, भले ही बच्चे छोड़ दे, हरि उनको नहीं छोड़ते हैं, राइट। जन्म जन्मों का उनका पीछा करके उनका भक्ति कंप्लीट करवाते हैं, राइट। और अल्टीमेटली इस जन्म के मृत्यु के समय पे हमें क्या काम आएगा? धन संपत्ति, हमारा भौतिक ज्ञान काम नहीं आएगा, हमारा आध्यात्मिक ज्ञान कृष्ण का स्मरण ही तो काम आता है, राइट। तो वो संपत्ति देना चाहिए बच्चों को जिसका कभी हनन नहीं हो सकता, जिसका कोई कभी विनाश नहीं हो सकता, और वो है आध्यात्मिक ज्ञान, वो है भक्ति, राइट। तो हमें प्रतिनिधि बनकर भगवान का हमें सबको भक्ति देने का प्रयास करना चाहिए, वही उच्च स्तर का बेनिफिट है। The ultimate benefit that we can give to any person is Krishna consciousness. बाकी कुछ भी दे दो उससे थोड़ा टाइम खुश रहेगा, थोड़ा गुजारा हो जाएगा, लेकिन भौतिक जगत में ये दुखालय है तो कहीं ना कहीं वो फिर से दुखी हो ही जाएगा। लेकिन भगवान को दे दो तो ये नहीं कह सकते कि वो सुखी हो जाएगा, लेकिन दुख में भी कैसे दुखी नहीं रहना है ये सीख जाएगा वो, राइट। तो हम भक्तों के जीवन में भी बहुत दुख होता है, लेकिन हम कभी रोते नहीं है कि देखो मेरे साथ ही बुरा हुआ है, मेरे साथ ही ऐसा क्यों कर रहे हैं भगवान, ऐसा हम बोलते नहीं है। हम क्या बोलते हैं, देखो दुखालय है, दुख तो सहना पड़ेगा जब तक यहाँ पे है, तो बेस्ट क्या है कि दुख के ऊपर ज्यादा ध्यान मत दो, भक्ति अच्छे से करो, अपना अपना काम कर लो और इधर से निकल लो, ये रहने लायक जगह नहीं है। प्रभुपाद बोलते हैं this place is not for good ladies and gentleman, right. यहाँ पे अच्छे व्यक्तियों की ये जगह है ही नहीं है, राइट। अच्छे व्यक्तियों की कौन कौन, कौन सी जगह है? आध्यात्मिक जगत जाना चाहिए, ये जगह ही नहीं है रहने लायक, राइट। तो इसलिए भक्ति करके हमें बाहर निकलना चाहिए। और हमें क्या करना चाहिए, कोई भी संबंध हमारा अच्छा है, अगर भक्ति के तरफ हमें लेके जा रहा है तो उनके बारे में सोचना चाहिए जब हम चैंटिंग करते हैं। जो जो हमें हेल्प कर रहे हैं चैंट, हाँ, चैंट करने के लिए, भक्ति करने के लिए, उनके बारे में हमें सोचना चाहिए। और जिनके साथ हमारा संबंध अच्छा नहीं है, राइट, उनके प्रति भी अच्छा सोचना चाहिए, प्रार्थना करनी चाहिए भगवान से, और उनके साथ जितना हो सके उतना अच्छा बर्ताव करना चाहिए, ताकि हमारे बर्ताव, हमारे सदाचार के आधार पर उन्हें भक्ति करने की प्रेरणा मिल जाए, राइट। कुछ लोग होते हैं जो हमें प्रेरणा देते हैं भक्ति करने के लिए, कुछ लोग होते हैं जो हमसे प्रेरणा लेते हैं भक्ति करने के लिए। तो किसी ना किसी तरीके से हमें और दूसरों को भक्ति में रखने का प्रयास हमें करना चाहिए। तो ये है अपना तीसरा श्लोक। तो मैं एक बार फिर से तीसरा श्लोक गाता हूँ, आप ध्यान दीजिए, आप चिंतन मनन कीजिए, जो सारे विषय हमने अभी चर्चा की उसके आप चिंतन मनन कीजिए। हम्म, सगुरु सपिता चापि समता बन्धवोऽपि सः शिक्षये चेत् सदा स्मर्तुम्। हरेर्नामैव केवलम् हरेर्नामैव केवलम्। श्री श्री शिक्षाष्टकम, सॉरी, श्री Sri Kevalashtakam की जय, श्री नीलकंठ गोस्वामी की जय, श्रील प्रभुपाद की जय। Thank you very much. Hare Krishna.
Hari बोल प्रभु, हरि बोल, हरि बोल।
Hari बोल,
हरे कृष्णा, हरे कृष्णा प्रभु जी।
हाँ, बहुत सुंदर समझाया।
हरी बोल प्रभु जी, हरी बोल।
हरि बोल। Thank you so much माता जी एंड प्रभु जी। किसी का कोई प्रश्न है या फिर कुछ कहना है तो आप कह सकते हैं। Thank you विविक्ता माता जी, हरि हरि बोल। Thank you Rakesh Prabhu. Yes, किसी का कोई सवाल है तो आप हैंड राइज कर सकते हैं। ओके, कोई सवाल नहीं है या फिर कुछ कुछ तो कह दो।
प्रभु जी भक्ति से डिगाने की कोशिश तो बहुत लोग करते
हाँ।
हैं, ना कमेंट करेंगे, कुछ ना कुछ कहेंगे या, अ, पूजा भक्ति करते समय डिस्टर्ब करेंगे, ऐसा होता है।
राइट,
फिर भी कोशिश करते हैं हम कि लगे रहें।
या राइट माता जी। एक्चुअली कोशिश ही हमारी, आ, क्या बोलते हैं, हम हमारे बस में, हाँ कोशिश ही है, राइट।
बस में है,
और क्या है, रिजल्ट तो भगवान के हाथ में है, और रिजल्ट से हमें ज्यादा फर्क भी नहीं पड़ना चाहिए। लोग डिस्टर्ब करने आएँगे ना तो हमको समझना चाहिए कि देखो कृष्ण देख रहे हैं, अच्छा मैं डिस्टर्ब करने इसको भेजता हूँ, देखता हूँ कि ये डिस्टर्ब होता है कि नहीं होता है, राइट।
सही कह रहे हैं।
तो कृष्ण हमेशा सब कुछ देखते रहते हैं, राइट। वो सर्वस्य चाहम हृदय सन्निविष्टो, you know, ईश्वर सर्वभूतानां हृदय देशे अर्जुन तिष्ठति। हमारे हृदय में बैठकर हम जो नहीं देख सकते ना, वो भी वो देख रहे हैं, राइट। तो ऐसी कोई चीज नहीं है जो उनके ज्ञान के बाहर है या फिर उनके रीच के बाहर है, सब कुछ उनके अंडर ही हो रहा है। तो फिर हमें ज्यादा लोड नहीं लेना चाहिए। और एक्चुअली होना चाहिए ऐसा, लोग डिस्टर्ब करने के लिए आने चाहिए, तभी जाके पता चलेगा कि हमारा अंदर शक्ति कितना है, राइट। मान लो कोई पहलवान है, वो किसी के साथ लड़ता ही नहीं है, किसी के साथ अखाड़े में उतरता ही नहीं है, तो क्या कभी उसको पता चलेगा उसकी कितनी शक्ति है, नहीं पता है, राइट। ऑपोजिट कोई रहना चाहिए तभी जाके तो पता चलेगा ना। जैसे एक लव स्टोरी में ना विलन जितना बड़ा होता है ना, पिक्चर उतनी हिट होती है।
सेटिस्फेक्शन होता है।
हाँ राइट। और आप अपने आप को भी शाबाशी दे सकते हो कि देखो ये लोग आए थे डिस्टर्ब करने, मैंने नहीं छोड़ा।
और
राइट, गुड।
इतने साल हो गए करते करते, फिर भी डिस्ट्रैक्ट करने वाले बहुत हैं।
हाँ रहेंगे, बड़ी तादाद में है ना। प्रभुपाद बोलते हैं भक्ति करना मतलब डिक्लेयरिंग वॉर अगेंस्ट माया। माया के अगेंस्ट में युद्ध छेड़ दिया है हमने। और माया देवी का कितना प्रभाव है पूरे जगत, ये तो महामाया का ही है पूरा सा, राइट, महत्तत्व।
पूरा जगत माया।
हाँ तो फिर थोड़ी ना, अपोनेंट बहुत बड़ा है हमारा, इसलिए टाइम बहुत लगेगा, एक जन्म नहीं बहुत जन्म लग जाएंगे भक्ति कंप्लीट करने में। ठीक है, लेकिन अच्छा है ना। देखो यहाँ पे जन्म जन्म पे सड़ने से अच्छा है कि युद्ध करके, क्या बोलते हैं, शहीद हो जाएंगे। <laughs> ऐसे ही कोविड से जाने से अच्छा है कि शहीद हो जाए ना। तो वैसे ही है, भक्ति ना करके भी तो कौन सा सुख मिलने वाला है, राइट। भक्ति नहीं करेंगे तो भी डिस्टर्बेंस है, भक्ति करेंगे तो भी डिस्टर्बेंस है।
तो भक्ति करे ही।
हाँ भक्ति करो वही बेस्ट है। देखो हमें बुरा और सबसे बुरा, इन दोनों में से एक ऑप्शन चुनना है। हमारे पास अच्छा और बुरा नहीं है ऑप्शन, हमारे पास है बुरा, सबसे बुरा, सबसे गंदा, सबसे एकदम <laughs> और उससे भी वर्स्ट, ऐसे वाले एबीसीडी ऑप्शन है हमारे पास।
हम्म।
इसलिए हम क्या करेंगे, सबसे बुरा चूज करेंगे या बुरा चूज करेंगे? बुरा ही चूज करेंगे। यस रविचंद्रिका माता जी,
హరే కృష్ణ ప్రభుజీ.
हरे कृष्ण माता जी।
అదే హిందీ క్లాస్ విన్నాము, అంటే నాకు హిందీ అర్థం అవుతుంది, తిరిగి మాట్లాడలేను, అందుకని తెలుగులో మాట్లాడుతున్నాను.
ఓకే యా చెప్పండి మాతాజీ.
అదే ప్రభుజీ అర్థమైంది, క్లాస్ అంతా చాలా బాగుంది.
ఆహా.
ఆ, రేపు ఈవినింగ్ కూడా మళ్ళీ హిందీ ఉంటుందా ప్రభుజీ? తెలుగే
లేదు లేదు, రేపు తెలుగు ఉంటుంది మాతాజీ.
మార్నింగ్ క్లాస్ లేదా ప్రభుజీ రేపు?
రేపు మార్నింగ్ క్లాస్ గోవర్ధన్ ప్రభు తీసుకుంటున్నారు. అండ్ మండే నేను తీసుకుంటాను మళ్ళీ.
ఓకే ఓకే ప్రభుజీ, అదే అర్థమైంది. నేను హిందీలో మాట్లాడలేను ఫ్లూయెంట్ గా, కొంచెం కొంచెం వస్తుంది కానీ అర్థమవుతుంది హిందీ.
ఓకే, నో ప్రాబ్లం Mataji.
ఆ, బాగుంది ప్రభు, చాలా బాగా చెప్పారు అంత డీటెయిల్ గా. కేవలం okay Prabhuji, thank you very much.
Thank you, thank you,
Hare Krishna.
thank you Mataji. Hare Krishna. Yes, किसी और का कोई प्रश्न या कुछ कहना चाहते हैं? यस जोगिंदर सिंह प्रभु, आप उत्साहित दिख रहे हैं, आप कुछ बोलिए।
नहीं प्रभु, कल आपसे मुलाकात हुई आपसे और गो- गोवर्धन प्रभु से, तो एकादशी के दिन एक और बहुत अच्छा दिन रहा। उसके बाद कि, आ, जो है मोटिवेशन मिली है।
या
और दूसरी चीज़ आपने जो मतलब लगता तो है कि सिर्फ़ चार लाइन है, बट उसके अंदर जितना मतलब है, जितना आपने इलस्ट्रेशन करवा के दिखाया कि कैसे आ, माता सुनीति ने ध्रुव ध्रुव महाराज को इंस्पायर किया और दूसरा आ, जैसे हम अभी आप बता रहे थे कि रिलेशनशिप सभी इम्पोर्टेंट है, अर्थली रिलेशनशिप और स्पिरिचुअल रिलेशनशिप इम्पोर्टेंट है।
हम्म करेक्ट
तो वो एग्जाम्पल काफ़ी अच्छा दिखा।
यस करेक्ट
आपने ने जो बताया कि आ, जो सेल्फलेस लव है वो सिर्फ़ न्यू बॉर्न बेबी और मदर में ही दिखता है, बट
मदर के ही होते हैं या
सब कंडीशन होता रहता है, क्योंकि हम कंडीशन सोल्ड है तो वो <laughs> कंडीशन रहेंगे।
कंडीशन में रहते हैं। हर हर चीज में हमारा एक स्टार होता है terms and conditions apply
apply वो तो वो जैसे जैसे एज एन सिचुएशन सब बात रहते हैं तो वैसे ही सब चल जाता है। तो वैसे ही है भी काफ़ी चीज़ें हैं प्रभु जी, जैसे आप, आप हम, हम लोग सब लोगों ने we have all gone through it.
या
सब अपने अपने मैट्रिक्स होता है, वहाँ पर फिट हो रहे हैं तो ठीक है, नहीं तो टाटा गुड बाय होता है।
हम्म। नहीं तो हाँ,
तो बट एक relationship which is always permanent, that is relationship with, तो we all have to you know strive to get that uh, always in the stay in the relationship with Krishna.
Krishna. Krishna yeah perfect Prabhu thank you so much Prabhu. Yes Prabhu as you said कि कृष्ण के साथ हमारा रिलेशनशिप बोलते हैं ना वो फेविकॉल को ऐड का टैगलाइन क्या होता है? तोड़ने से भी ना टूटे या फिर ऐसा कुछ होता है ना? <laughs>
हाँ प्रभु जी, याद नहीं है।
हाँ तो वो वैसे वाला रिलेशनशिप है कृष्णा के साथ मतलब वो होता ही नहीं है वो उससे टूट ही नहीं सकता उसके ऊपर मिट्टी जम सकती है राइट लेकिन वो हमेशा वैसे ही रहता है। कंटेमिनेट हो सकता है हमारी चेतना उसकी वजह से कृष्ण का संबंध याद ना आए लेकिन वो हमेशा एग्जिस्ट करता है और जो हमेशा से एग्जिस्ट करता है उस पर हमें ध्यान देना चाहिए ना। जैसे कभी कभी हम नए दोस्त आ जाते हैं ना तो पुराने दोस्तों को भूल जाते हैं होता है ना राइट तो एक्चुअली क्या होता है कि हमें नया बहुत पसंद होता है और नए में क्या होता है कि सिर्फ पॉजिटिव दिखता है लेकिन जैसे जैसे रिश्ता पुराना होता है ना उसमें नेगेटिविटी बहुत उभर कर आती है। तो मैं तो सोचता था ये ऐसा है लेकिन ये ऐसा है क्या, इसकी ये आदत है क्या? तो देखना दो दोस्त बाहर मिलते तो अच्छे होते हैं, जब वो रूममेट बन जाते हैं ना तब देखना क्या होता है। <laughs> राइट तो इसलिए कभी कभी क्या होता है कि हमें नए रिश्ते शॉर्ट टर्म रिश्ते भी कभी कभी अच्छे नहीं लगते हैं अच्छे लगने लगते हैं। लेकिन actually that is also not a good way to है। जो हमारे साथ सबसे लंबे टाइम से है वैसे दोस्त को कभी भूलना नहीं चाहिए। और वो व्यक्ति है कृष्ण सुहृदम सर्वभूतानाम राइट तो ये वाला जो श्लोक है <clears throat> ईश्वर सर्वभूतानां हृदयदेशे अर्जुन तिष्ठति भ्रामयान सर्वभूतानि यंत्र रूढ़ानि माये। तो मैं हर किसी के हृदय में बैठ के सबका रिकॉर्ड कर रहा हूँ और उसके उसके हिसाब से उसको एक यंत्र रूढ़ानि माया यानी उसको एक अलग अलग शरीर दे रहा हूँ। तो जो भी शरीर हम लेते हैं उसके में कृष्ण आते ही है।
राइट? तो जो हमारे साथ हमेशा रहते हैं उसको छोड़ के हम कितना टाइम दूसरों के लिए टाइम देते रहते हैं, राइट? जॉब के लिए, अपने माता पिता के लिए। हमारे माता पिता बोल देंगे देखो भक्ति करोगे तो अच्छा नहीं होगा, तो फिर हम बोलते हैं ठीक है ठीक है, कृष्ण बाद में इसे मिलते हैं, अभी मेरे लिए माता पिता इंपॉर्टेंट है, राइट? तो ये मुश्किल होता है, इतना इजी नहीं होता है। अभी हमारे पेरेंट्स शायद हमें अगेंस्ट नहीं है, या फिर आ, हमारे बच्चे भी अच्छी बात सुन रहे हैं, या फिर हमारे पत्नी या पति भी सपोर्ट कर रहे हैं, तो ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन बहुत सारे लोगों की ये प्रॉब्लम होती है कि उन्हें छुप छुप कर चैंटिंग करना होता है, राइट? कुछ लोग तो मंदिर आते हैं और बोलते हैं कि देखो घर में मत बोलो क्योंकि मैं बिना बताया है, तो लोगों की ऐसी भी प्रॉब्लम है। तो लेकिन फिर भी वो करना चाहते हैं, तो उनको भी बहुत कृपा मिलती है क्योंकि कोई सपोर्ट नहीं कर रहा है फिर भी तुम मेरे लिए इतना कर रहे हो, राइट? तो struggle is everywhere, okay? We have to choose कि which struggle we want to take and which is worth. और ये समझाने का भी प्रयास करना चाहिए। कभी कभी पेरेंट्स अगेंस्ट क्यों होते हैं? क्योंकि हम भक्ति का गलत फायदा उठाते हैं। हम बोलने लगते हैं एग्जाम्स के टाइम पे देखो क्या रखा है ये भौतिक ज्ञान में, इसलिए मैं भागवत पढ़ता हूँ, राइट? नहीं नहीं, भागवत रेगुलरली पढ़ना चाहिए, सिर्फ एग्जाम्स आ रहे हैं तब जाके भागवत नहीं पढ़ना चाहिए, राइट? एग्जाम्स आ रहे हैं तो भागवत को साइड में रखो और पढ़ाई करो, राइट? अगर मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे तो फिर लोग क्या कहेंगे, देखो ये कुछ कर नहीं पाया पढ़ाई में इसीलिए ये भक्त बना, राइट? तो ऐसा थोड़ी ना हम रिप्रेजेंट करना चाहते हैं। भक्त मतलब युधिष्ठिर महाराज जैसा होना चाहिए, अर्जुन जैसा होना चाहिए, राइट? थोड़ी ना कोई ऐसा तुच्छा व्यक्ति है जो कुछ नहीं कर पाया तो भक्ति कर रहा है। तो देखो, अगर मैं आपको बोल दूं कि मैं एक्चुअली टेंथ फेल हूँ, मैंने कभी पढ़ाई नहीं की, इसलिए मुझे भक्ति में रुचि आई और मैं ऐसे प्रचार कर रहा हूँ, तो आप में से कितने लोग मेरे से प्रेरणा लेंगे? मुश्किल है ना, कितना भी बोल लो आध्यात्मिक चीज है, भौतिक स्तर पर जो हमारी उपाधि है वो मैटर करती है। मैं आपको अगर बोल दूं कि मैं वाइस प्रेसिडेंट हूँ इस कंपनी का और उसके साथ साथ मैं भक्ति करता हूँ, तो आप में से कितने लोगों को प्रेरणा मिलेगी? मिलेगी, राइट? सो हमें जो है मटेरियल क्वालिफिकेशन और डेजिग्नेशंस वो भी मैटर करते हैं। भौतिक जगत में जब तक हो भौतिक उपाधि मैटर करते हैं, राइट? इसलिए जब भी किसी को मैं मिलता हूँ तो मैं उसके स्तर पर जो उसको चाहिए वो मैं बताऊंगा। सबको मैं अपना क्वालिफिकेशन नहीं बताता हूँ, जो जो मुझे आता है वो नहीं बताता हूँ, राइट? जो जैसा है वैसे मैं बात करूंगा। अगर किसी ने बोल दिया कि मैं फॉरेन जाके आया हूँ ये वो, तब मैं उसको बताऊंगा कि मेरे फॉरेन ट्रिप्स के बारे में, राइट? अगर कोई बोलता है कि मैं इस कॉर्पोरेट लाइफ में ऐसा था, तब मैं अपने कॉर्पोरेट लाइफ के बारे में बात करूंगा, right? So it is important. इसलिए हमें ध्यान बैलेंस्ड रखना का प्रयास करना चाहिए, किसी को इग्नोर नहीं करना चाहिए पढ़ाई को या फिर, और जब तक हम एश्योरेंस देंगे अपने पेरेंट्स को, देखो मैं पढ़ाई को इग्नोर नहीं करूंगा, मैं कुछ आपके अगेंस्ट नहीं करूंगा, ऐसे एश्योरेंस देंगे तो पेरेंट्स खुद भेजेंगे आपको मंदिर भक्ति करने के लिए, राइट?
Yes, anyone has any other question? किसी को कोई और प्रश्न है या फिर किसी को और कुछ कहना है? Because it is seven twenty seven, हमको अगले पाँच से दस मिनट के अंदर क्लास खत्म करना है। और आज की हमारी जो आठ बजे की क्लास है, रेगुलर क्लास भगवत गीता की, वो नहीं होगी क्योंकि secrets of Gita revealed class, Gita revealed class चल रहा है। तो अगर आपको सुनना चाहते हो तो रघुनाथ पुरीदास प्रभु ले रहे हैं क्लास, आप ज्वाइन कर सकते हो इफ यू वांट।
हिंदी में हिंदी में है।
हिंदी में, हिंदी में, हिंदी में।
प्रभु लिंक नहीं है प्रभु जी, रघुनाथ प्रभु जी का। अब।
आप मेरे को, मैं आपको क्या करता हूँ, एस जे आर का जो, अ, तनुप्रिया माता जी, यू आर देयर?
Yes, Prabhu.
हाँ माता जी, हिंदी का जो लिंक है ना आपके पास है क्या? आई थिंक यू हैव।
हाँ प्रभु है। Yes, Prabhu.
हाँ, तो वो क्या करो, आप पाँचों ग्रुप में शेयर कर दो आप।
Sure, Prabhu. Yeah.
या
Uh, now I'll do it or at 8 o'clock I'll do it, Prabhu.
अभी भी एक बार कर दो, आठ बजे भी एक बार करो, दो बार कर दो।
Uh, sure, Prabhu. I'll do it.
या ठीक है प्रभु। ओके, एनीथिंग एल्स और shall we close?
Thank you Prabhu Ji.
Thank you. अब माता जी ने इसमें भी शेयर किया है, अ, धनलक्ष्मी माता जी ने चैट में भी डाल दिया, तो आप ज्वाइन हो सकते हो।
తొందరగా అయిపోయింది ప్రభుజీ క్లాసు.
తొందరగా అయిపోయింది బికాజ్ ఒకటే లాంగ్వేజ్ కదా, and this topic is little small एक्चुअली.
అదే అదే ప్రభుజీ.
ये सेम टॉपिक को मैं बीस मिनट में भी बताता था अभी, लेकिन ये डेढ़ घंटे का क्लास है तो इसलिए मैंने एक घंटा बताया इसको, थोड़ा सा एक्सटेंड किया मैंने।
బాగుంది బాగుంది ప్రభుజీ క్లాస్.
Thank you Mata ji. So thank you so much everyone. I hope you will have nice bhakti life. ये सब सुन के अगर आपके भक्ति में प्रगति हो रही है तो उसकी वजह से मुझे भी कृष्ण की कृपा मिलेगी और मैं भी अच्छे से चैंटिंग कर पाऊंगा, राइट? तो आप सबका आशीर्वाद बने रहे, आपकी प्रार्थनाओं में मुझे भी याद रखिए ताकि मैं ऐसे भक्ति में आगे बढ़ते रहूं और दूसरों की भी ऐसी मदद करने का प्रयास करते रहूं। ठीक है। वांछा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। श्री श्री राधा मदन मोहन जी की जय, जय जगन्नाथ, जय बलदेव, जय सुभद्रा माई की जय, श्री श्री गौर निताई की जय, श्री Sri Kevalashtakam की जय, श्री नीलकंठ गोस्वामी की जय, श्रील प्रभुपाद की जय, गौर भक्त वृंद की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय, समावित गौर भक्त वृंद की जय, कलयुग पावन हरिनाम संकीर्तन की जय, निताई गौर प्रेमानंदे हरि हरि
हरि हरि बोल।
हरि बोल। थैंक यू, हरे कृष्णा, धन्यवाद, प्रणाम। थैंक यू तनुप्रिया माता जी, हरे कृष्णा,
हरे कृष्ण प्रभु।
हरे कृष्णा।